आज हम अपनी पढ़ाई को दोबारा रेज्यूम करेंगे। दोस्तों, होली पर दो दिन का बिल्कुल एक प्राकृतिक अवकाश था, नेचुरल वैकेशन था, आप भी इंजॉय कर रहे थे, हम भी इंजॉय कर रहे थे, लेकिन अब वक्त आ गया है कि अपने फेस्टिव मूड को धीरे धीरे हम ख़त्म करें और पढ़ाई की तरफ अपना ध्यान केंद्रित करें। दोस्तों, आज का The Hindu जो है उसमें ढेर सारी बहुत अच्छी अच्छी बातें हैं और हम उन पर आज बहुत ही विस्तृत चर्चा करने वाले हैं। Can you show me the comments? Okay, please. Okay, Alok Raj ji, good morning. Good morning all my dear viewers. आप सबका, आप सबको मेरा प्यार भरा नमस्कार। आप सब हमारे The Hindu सीरीज को काफ़ी प्यार दे रहे हैं, ऐसा हम और हमारी टीम लगभग इस नतीजे पे पहुंचे हैं कि आप सब हमें बहुत ज़्यादा प्यार पिछले एक सप्ताह से दिखा रहे हैं। दोस्तों, मेरी एक दरख्वास्त है आप सबसे कि जितना प्यार आप दिखा रहे हैं उतने आप इनपुट्स भी दीजिए, राइट? हम अपने तरफ से अच्छा कर रहे हैं, बट ये आप भी बहुत अच्छे से हमें बता सकते हैं, कम्युनिकेट कर सकते हैं कि क्या हम आपकी नीड्स को कंप्लीटली फुलफिल कर पा रहे हैं, क्या इसमें किसी प्रकार के चेंजेस या अमेंडमेंट की ज़रूरत है। अगर किसी अमेंडमेंट की ज़रूरत है दोस्तों, तो please don't shy in pouring your inputs to improvise our performance, because if we will improve and improvise our performance, then ultimately you will be benefited. So don't shy, friends, to pour in your comments, to tell your comments, to communicate your inputs that what you want from us from this particular The Hindu series. Is that clear? All of my dear friends, good morning all of you. Akshit Rawat ji, Arush Bhargav ji, Sumit Kumar Basfore ji, very nice. आप सबका मेरा प्यार भरा नमस्कार। मैं एक बार हिंदी में बोल दूं जो भी मैंने बोला। दोस्तों, पिछले सात दिन से आठ दिन से जब से हमने हिंदू सीरीज शुरू की है, आप हमें ढेर सारा प्यार दे रहे हैं, काफी पसंद कर रहे हैं, हमें एक अच्छा सकारात्मक फीडबैक आपके साइड से मिल रहा है। लेकिन दोस्तों, हमारी आपसे ये निवेदन है, हमारा आपसे एक रिक्वेस्ट है कि प्लीज आप सब अपने ध्यान, अपने इंटरेस्ट को सेंटर में रखते हुए, अपने हितों को केंद्र में रखते हुए, अपने इंटरेस्ट को सेंटर में रखते हुए हमें हमेशा अपने पॉजिटिव और कंस्ट्रक्टिव इनपुट्स देते रहें कि हम अपने The Hindu सीरीज में आपके भले के लिए, आपके अपलिफ्टमेंट के लिए, आपके एक्सीलेंस के लिए किस प्रकार का और कंस्ट्रक्टिव चेंज कर सकते हैं। तो दोस्तों, कमेंट सेक्शन में मुझे इंस्टाग्राम पे पर्सनल मैसेजेस करके हमेशा आप सब हमारे साथ एक इंटरैक्शन बना के रखें। हमारा उद्देश्य यहां पर वन वे कम्युनिकेशन करने का बिल्कुल नहीं है कि मैं आऊं और चार बातें आपको बताकर चला जाऊं। हम आपस में मिलकर भला एक दूसरे का तभी कर सकते हैं जब कम्युनिकेशन टू वे हो, यानी मैं भी आपकी बात सुनूं और आप भी मेरी बात सुनें। तो दोस्तों, एक बार फिर से मैं सिर्फ इतना कहना चाहूंगा कि please don't shy, please don't shy to give, give your vital inputs, because your inputs, your constructive interference, your constructive advice is upliftment for both of us. Is that clear? <clears throat> Shikha Yadav ji, <clears throat> good morning all of you, my dear friends. चलिए, तो आज आप थोड़ा आलस, आल, आलस्य के मूड में होंगे, होली वोली एंजॉय करके बैठे हैं, तो धीरे धीरे हम लोग पढ़ाई की ओर अग्रसर होते हैं। आइए आप सब, चलिए मेरे प्यारे दोस्तों, इज दैट क्लियर? चलिए दोस्तों, सबसे पहली जो हमारी आज की हिंदू की द खबर है, डेफिनेटली वो है, वो बात कर रहा है कि दिल्ली में किस प्रकार अरविंद केजरीवाल के अरेस्ट के बाद, दिल्ली में किस प्रकार अरविंद केजरीवाल के अरेस्ट के बाद वहां पर काफी ज्यादा प्रोटेस्ट हो रहे हैं। दिल्ली में आ, काफी ज्यादा प्रोटेस्ट हो रहे हैं और प्रोटेस्ट की वजह से प्रोटेस्ट की वजह से काफी ज्यादा जो सियासत है गर्म हो गई है, पॉलिटिकल टेम्परेचर्स जो है वो बहुत बहुत ज्यादा बढ़ गए हैं। दोस्तों, अरविंद केजरीवाल आपको बहुत अच्छे से पता है दिल्ली लिकर पॉलिसी के तहत अरेस्ट हुए थे, अभी भी वो ईडी कस्टडी में है। पिछले लेक्चर्स में हमने अरविंद केजरीवाल और उनके अरेस्ट से संबंधित कुछ बातें की हैं, जैसे अरविंद केजरीवाल को किस कानून के तहत, under which law he has been arrested. हमने prevention of money laundering act के बारे में चर्चा की थी दोस्तों, हमने इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट के बारे में चर्चा की थी और हमने ये भी डिस्कस किया था कि क्या अरविंद केजरीवाल जेल से रहकर सरकार चला सकते हैं। Is that clear? दोस्तों, पिछले दो दिन से काफी ज्यादा इस बात पर डिस्कशन हो रहा है और काफी ज्यादा आर्ग्यूमेंट्स और काउंटर आर्ग्यूमेंट्स हो रहे हैं कि क्या अरविंद केजरीवाल जेल से रहकर सरकार चला सकते हैं। दोस्तों, मैंने अपने पिछले वीडियोस में यह बात बताई थी कि अरविंद केजरीवाल टेक्निकली और कॉन्स्टिट्यूशनली, टेक्निकली, कॉन्स्टिट्यूशनली और लीगली जेल से रहकर सरकार चला सकते हैं। इस पर आप पिछले वीडियोस को देख सकते हैं। हमने कुछ सुप्रीम कोर्ट एडजुडिकेशंस और सुप्रीम कोर्ट केसेस की इस संदर्भ में या इस रेफरेंस में या इस पर्टिकुलर केस में सुप्रीम कोर्ट का प्रीवियस जजमेंट क्या है, इसके बारे में चर्चा की थी। तो प्लीज फ्रेंड्स, जिन्होंने अभी तक नहीं देखा है, जिन्होंने अभी तक नहीं देखा है, प्लीज पिछले वीडियोस को देखें जहां पर we have we have discussed in great detail how Arvind Kejriwal can run the government from jail and what are what are those uh, Supreme Court adjudications, what are those Supreme Court observations regarding this, that whether he has the technical approval, constitutional approval or legal approval to run the government from the from the jail or not. तो फ्रेंड्स, आपके कोई क्वेश्चन पिछले लेक्चर से संबंधित हो तो आप लोग पूछ सकते हैं, मैं आपके क्वेश्चन का इंतजार कर रहा हूं। दोस्तों, मैं आपके प्रश्न का इंतजार कर रहा हूं, आपका कोई प्रश्न हो तो आप सब पूछ सकते हैं। ओके, ये हमारे टेलीग्राम चैनल की लिंक आ चुकी है दोस्तों, आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं यदि आपके कोई प्रश्न हो इससे संबंधित। हालांकि मैंने बहुत ही कॉम्प्रिहेंसिव डिस्कशन अपने पिछले लेक्चर्स में किया है, तो आप वहां पर देख सकते हैं, बट उन लेक्चर्स को देखने के बाद यदि आपको कोई कंफ्यूजन आया है तो मैं लाइव आपको उस चीज का जवाब देता हूं।
चलिए फ्रेंड्स, मुझे लगता है आप सब इस पर, इस पर पूरी तरह से क्लियर हैं। हम आगे बढ़ते हैं अगली न्यूज के साथ। तो दोस्तों चलिए हम आगे बढ़ते हैं। आज बहुत अच्छी अच्छी खबरें कुछ इंडिया में आई है दोस्तों। ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट खबर आया है आज के The Hindu में, ध्यान रखिएगा। इसमें कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं, बड़ी इंपॉर्टेंट जानकारियां हैं। सबसे महत्वपूर्ण चीज है, देखिए पहली खबर क्या कहती है, sensing China's threat, India join Sri Lanka in race of in in race of sea bed mining applies for exploration on rights. दोस्तों ये खबर क्या कहती है, आइए हम इसको समझते हैं। सबसे पहले ये खबर क्या कहती है my dear friends, देखिए सबसे पहले दोस्तों सी बेड माइनिंग क्या होती है, आइए हम समझते हैं सी बेड माइनिंग क्या होती है। दोस्तों माइनिंग क्या होती है आप तो बहुत अच्छे से पता है, मिनरल्स का या मिनरल रिसोर्सेस का sea bed mining, sea bed mining कैसे कहते हैं तो मिनरल्स का जमीन से एक्सप्लोरेशन क्या करना दोस्तों माइनिंग कहलाता है। अब आपको पता है हमारे जो ओशियंस है, हमारे जो ओशियंस है उनका जो सरफेस है, राइट, ओशियन सरफेस जो है इसे ओशियन सरफेस कहते हैं और इसे आप सी बेड भी कह सकते हैं, यानी सी का बॉटम, इसे आप सी बेड ओशियन सरफेस कह सकते हैं। दोस्तों ओशियन सरफेस हमारे देश में, हमारे विश्व में अलग-अलग ओशियंस के सी बेड पर भी काफी ज्यादा माइंस और काफी ज्यादा मिनरल्स जो हैं वो पाए जाते हैं, काफी ज्यादा माइंस और काफी ज्यादा मिनरल्स पाए जाते हैं और इनका एक्सप्लोरेशन करके, इनकी माइनिंग करके भी काफी ज्यादा माइनिंग से रेवेन्यू प्राप्त किया जा सकता है, काफी ज्यादा अपने इकोनॉमिक डेवलपमेंट को इंश्योर किया जा सकता है इन मिनरल्स के दम पर। और दोस्तों ऐसा ही एक कंट्रोवर्सी इंडिया और चाइना के बीच में हो रहा है। आइए समझते हैं वो कंट्रोवर्सी क्या है। दोस्तों ये है हमारा प्यारा सा देश इंडिया, इज दैट क्लियर? और ये है छोटा सा हमारा पड़ोसी देश श्रीलंका। दोस्तों यहां कहीं, राइट, यहां कहीं समुद्र में, इंडियन ओशियन में एक बहुत ही छोटा सा एरिया है जिसे आप कहते हैं निकिटन। ध्यान से थोड़ा सुनिएगा दोस्तों, ये न्यूज में है, राइट, निकिटन, मैं फिर से रखता हूं, निकिटन सी माउंट, इस एरिया को कहते हैं निकिटन सी माउंट जो इंडियन ओशियन में है। प्लीज इसे नोट डाउन कर लें, निकिटन सी माउंट कहां पर है? इंडियन ओशियन में है और श्रीलंका के साउथ, साउथ ईस्ट में है। इसे निकिटन सी माउंट कहते हैं दोस्तों। माना जाता है कि यहां कॉपर और मैग्नीज और कोबाल्ट, कॉपर, कोबाल्ट, मैग्नीज के बहुत ज्यादा रिजर्व्स हैं। Is that clear? और पिछले कुछ दिन से चाइना जो है वो अपने, अपने, अ, नेवी के जरिए इस पूरे के पूरे एरिया के चक्कर लगा रहा है और इस एरिया पर अपना एक कंट्रोल स्टेब्लिश करने की कोशिश कर रहा है। यानी चाइना की नजर जो है वो निकिटन सी माउंट के राइट सी बेड में फंसे हुए इन मिनरल्स पर है और उसे वो लगातार एक्सप्लोर करने की कोशिश कर रहा है। दोस्तों पिछले कुछ दिन में श्रीलंका जो है, हमारा पड़ोसी देश श्रीलंका, ओके, हमारा पड़ोसी देश जो श्रीलंका है, ये भी चाइनीज इन्फ्लुएंस में काफी ज्यादा आ गया है, काफी ज्यादा चाइनीज इन्फ्लुएंस में आ गया है और बहुत सारे ऐसे इश्यूज हैं जिन पर वो इंडिया के अगेंस्ट जाकर चाइना का समर्थन कर रहा है। तो ऐसे में दोस्तों चाइना का जो इंटरफेरेंस है इस एरिया में, इंडियन ओशियन के एरिया में दोस्तों, इंडियन ओशियन, चाइना और इंडिया, राइट, मैंने आपको बताया था दोस्तों इंडियन ओशियन और इंडियन ओशियन में इंडिया की जो एक बहुत ही ज्यादा डोमिनेटिंग प्रेजेंस है, बहुत ही ज्यादा अच्छी प्रेजेंस है, ये चाइना को कभी भी अच्छी नहीं लगती। इज दैट क्लियर? मैंने दोस्तों आप सबको पहले पिछले कुछ लेक्चर से बताया है, इंडियन ओशियन पर जब चर्चा हुई थी तो मैंने आपसे कहा था कि इंडिया की इतनी लंबी कोस्ट लाइन है, इंडिया का इंडियन ओशियन में एक नेचुरल प्रेजेंस है और चाइना का 30 से 40% ट्रेड जो है वो इंडियन ओशियन होकर होता है, इंडियन ओशियन होकर होता है। और हमारे पास ना केवल कोस्टलाइन है, यहां पर दो बड़े बड़े छोटे छोटे आइलैंड्स भी हैं, बड़े छोटे आइलैंड्स भी हैं या आइलैंड ग्रुप्स भी हैं, जहां पर जो इंडियन हमारे इंडियन ज्यूरिसडिक्शन में ही आते हैं। तो ऐसे में हमारी एक बहुत हेफ्टी, बहुत डोमिनेटिंग प्रेजेंस जो है वो इंडियन ओशियन में है, जो चाइना को कभी अच्छी नहीं लगती, बिकॉज चाइना की ये दुखती रग है। दुखती रग का मतलब चाइना का 30% अगर ट्रेड इस पूरे के पूरे रूट से होता है और कभी किसी प्रकार का कॉन्फ्लिक्ट इंडिया चाइना का भविष्य में होने पाया, अगर किसी प्रकार की पॉसिबिलिटी हुई इंडिया और चाइना कॉन्फ्लिक्ट की, तो इंडिया अपनी इस बेट, अपनी इस बेटर नेचुरल प्रेजेंस जो इंडियन ओशियन में है, अपनी इस डोमिनेटिंग नेचुरल प्रेजेंस जो इंडियन ओशियन में है, इसका प्रॉफिट उठा, उठा करके चाइना के ट्रेड रूट्स को ब्लॉक कर सकता है। तो चाइना हमेशा अपने वेसल्स भेज करके, अपनी नेवी भेज करके, अपनी मैरीटाइम, अ, इंफ्रास्ट्रक्चर को मजबूत करने में लगा रहता है और उस वो हमेशा कोशिश करता है कि यहां पर जो छोटे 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 आइलैंड्स हैं वो हमेशा उसके इन्फ्लुएंस में रहें, इंडिया के इन्फ्लुएंस में ना जाने पाएं, ताकि वो इंडिया की इस डोमिनेटिंग प्रेजेंस को यहां पर जो छोटे छोटे आइलैंड्स हैं, Maldives, Sri Lanka, Madagascar, okay, Diego Garcia, अलग-अलग प्रकार के जो आइलैंड्स हैं उन पर अपना कंट्रोल और इन्फ्लुएंस एस्टेब्लिश कर सके, ताकि इंडिया की डोमिनेटिंग प्रेजेंस को वो चैलेंज कर सके। ऐसा ही एक एरिया है दोस्तों निकिटिन सी माउंट, जिस पर चाइना जो है अपना इन्फ्लुएंस जो है वो लगाने की कोशिश कर रहा है। दोस्तों एक और चीज समझने की कोशिश कीजिए, मुझे लगता है बैकग्राउंड क्लियर है, ज्योग्राफी क्लियर है, निकिटिन सी माउंट कहां पर है। आइए कुछ और बातें दोस्तों करते हैं हम सब। तो एक्चुअली में इशू ये है कि इंडिया जो है एक लॉ ऑफ सीज है। जरा ध्यान से सुनिए, लॉ ऑफ सीज क्या है, what do you mean by law of seas. दोस्तों 1982 में यूनाइटेड नेशन ने कन्वेंशन साइन किया। 1982 में यूनाइटेड नेशन ने कन्वेंशन साइन किया, उसे कहते हैं United Nation Convention of Law on Seas, short में से अंक्लॉस कहते हैं। यूनाइटेड नेशन कन्वेंशन, आप जरा ध्यान से सुनिएगा, ईयर भी इंपॉर्टेंट है और ये लॉ क्यों इंपॉर्टेंट है, ये इंटरनेशनल कन्वेंशन क्यों इंपॉर्टेंट है, प्लीज जरा ध्यान से सुनिए। इसका फुल फॉर्म है United Nation Convention Law of Seas. इसमें इंडिया भी इस, इस कन्वेंशन का पार्टी है और चाइना भी इस कन्वेंशन का पार्टी है। ओके दोस्तों ध्यान रखिएगा, ये इसे शॉर्ट में लॉ ऑफ सीज कहते हैं, यानी इसे शॉर्ट में लॉ ऑफ सीज कहते हैं।
इसे शॉर्ट में लॉ ऑफ सीज कहते हैं, यानी सम, इसे शॉर्ट में लॉ ऑफ सीज कहते हैं दोस्तों। इसका मतलब यह है कि हमारे समुद्र में जो भी मैरीटाइम, मैरीटाइम, मैरीटाइम का मतलब होता है something which is related to sea, ocean, जो भी मैरीटाइम ट्रेड होगा, राइट, जो भी मैरीटाइम पैक्ट्स होंगे, जो भी मरीन पैक्ट्स या मैरीटाइम पैक्ट्स होंगे, वो सब कहीं ना कहीं, वो सब कहीं ना कहीं अंक्लॉस यानी United Nation Convention of Law of Seas से डिराइव्ड होंगे। कुल मिलाकर, कुल मिलाकर समुद्र, समुद्र का संविधान कैसा होगा, समुद्र में किस प्रकार के नियम लागू होंगे, किस प्रकार के नियम लागू नहीं होंगे, पूरे वर्ल्ड में आपको पता है, पूरे वर्ल्ड में ओशियंस ही ओशियंस हैं। Is that clear? पूरे वर्ल्ड में ओशियंस ही ओशियंस हैं। तो समुद्र का संविधान कैसा होगा, समुद्र का कॉन्स्टिट्यूशन कैसा होगा, समुद्र में किस किस प्रकार के नियम, किस किस प्रकार के कानून लागू होंगे, ओके, इन सभी चीजों के बारे में बात करता है लॉ ऑफ सीज, जो यूनाइटेड नेशन का लॉ है। दोस्तों इसी अनक्लॉस के तहत, इसी अनक्लॉस के तहत उन्होंने एक बॉडी बनाई है। इस बॉडी का नाम है international sea bed authority, right. इसी लॉ के तहत एक बॉडी बनी है। अगेन ध्यान रखिएगा, factually very important, very important, international sea bed. आप समझ गए होंगे सी बेड का मतलब क्या होता है। इंटरनेशनल सी बेड अथॉरिटी, हमने एक बॉडी बनाई है इंटरनेशनल सी बेड अथॉरिटी। ये रेगुलेट करता है सी बेड यानी ओशियन फ्लोर्स में किस प्रकार कौन माइनिंग करेगा, कौन माइनिंग नहीं करेगा, माइनिंग से रिलेटेड रूल्स एंड रेगुलेशंस क्या होंगे, इन सब चीजों को लेकर के सारी बातें इंटरनेशनल सी बेड अथॉरिटी नाम का इंस्टीट्यूशन करता है। इसका हेडक्वार्टर बड़ा इंपॉर्टेंट है। इसका हेडक्वार्टर जो है दोस्तों जमाइका में है। Is that clear? Jamaica जो कि, अ, north, north American country, Africa और नॉर्थ अमेरिका के बीच में है। जमाइका में दोस्तों इसका हेडक्वार्टर है और ये इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशन बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है because it, it deals with the sea, the rules and regulations of sea bed, the excavations in sea bed, the mining in sea bed, the exploration in sea bed. Okay, तो ध्यान रखिएगा ये एग्जाम ओरिएंटेड बहुत इंपॉर्टेंट है। अब न्यूज क्या कहती है दोस्तों, इंडिया ने, इंडिया ने इंटर, इंडिया ने क्या किया है इस एरिया पर, किस एरिया पर, जिस एरिया के बारे में मैंने बताया आपको, जिस एरिया के बारे में बताया निकिटन सी माउंट, निकिटन सी माउंट जिस पर चाइना क्लेम कर रहा है कि हम वहां पर जाकर माइनिंग करेंगे, इंडिया पहुंच गया है इंटरनेशनल सी बेड अथॉरिटी के पास और उसने अपना क्लेम दे दिया है कि हम इस पूरे के पूरे एरिया पर एक्सकेवेशन यानी sea bed excavation, sea bed mining करेंगे। तो इंडिया और चाइना दोनों ने ही इस पूरे के पूरे एरिया पर अपना कंट्रोल, अपना इन्फ्लुएंस स्टेब्लिश करने की कोशिश की है। मामला इंटरनेशनल सी बेड अथॉरिटी के पास है, देखते हैं कि वो किसके पक्ष में फैसला सुनाता है। तो दोस्तों न्यूज में था इसलिए यहां पर कुछ फैक्ट्स बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। पहला फैक्ट लॉ ऑफ सीज कब आया? लॉ ऑफ सीज 1982 में।
अंक्लॉस का फुल फॉर्म बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, United Nation Convention on Law of Seas. UNCLOS कब आया? 1982। क्या करता है? समुद्र का संविधान है, it is the constitution of ocean, कहते हैं law of land, so it is law of ocean that regulates the rules and regulations of ocean. UNCLOS important है। उसके बाद दोस्तों एग्जाम ओरिएंटेड बड़ी चीज इंपॉर्टेंट है, इंटरनेशनल सी बेड अथॉरिटीज का हेडक्वार्टर कहां पर है, ये भी इंपॉर्टेंट है। और जो चर्चा में है दोस्तों निकिटन सी माउंट, ये इंपॉर्टेंट है। निकिटन सी माउंट जहां कॉपर के, कोबाल्ट के बहुत बड़े बड़े रिजर्व्स मिले हैं, जिस पर इंडिया और चाइना दोनों ही क्लेम कर रहे हैं, दोनों ही क्लेम कर रहे हैं। अब मैटर जो है इस इंटरनेशनल बॉडी के पास पहुंच चुका है, देखते हैं किसका क्लेम बनता है वहां पर। ओके, बहुत जरूरी है दोस्तों हमको अपने इंडियन ओशियन में इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करना, बिकॉज चाइना हमें इंडियन ओशियन में घेरने की तैयारी लगातार कर रहा है। ओके, और हमें क्योंकि चाइना इस चीज को समझता है कि इंडिया भले ही उससे मिलिट्री माइट में पीछे हो, इंडिया भले ही उसकी इकोनॉमिक साइज में पीछे हो, लेकिन इंडिया के पास एक ऐसी नेचुरल पावर है जो उसको प्रकृति ने दी है, नेचर ने दी है, और वो है इंडियन ओशियन में उसकी स्ट्रांग प्रेजेंस। और चाइना चाह करके भी अपने इंडियन ओशियन से डिपेंडेंस खत्म नहीं कर सकता, और वहां पर हम राजा बन के बैठे हुए हैं। तो अपने इस डोमिनेंट पोजीशन को हमें हमेशा स्ट्रेंथन करना है और किसी भी प्रकार के चाइनीज इंटरवेंशन का डट कर मुकाबला करना है। Is that clear? ठीक है दोस्तों, तो आपके कोई क्वेश्चंस हो तो आप सब मुझसे पूछ सकते हैं। गुड मॉर्निंग श्रृंखला जी, सुमित कुमार बांसफोरे जी, मैटर रिकॉर्डेड है, आप एक बार रिपीट करके देख सकते हैं। ओके, अगर रिपीट करेंगे तो वीडियो की सुमित मेरे भाई अननेसेसरी टॉपिक इन लेंथ इंक्रीज होगा, आप थोड़ा सा रिवाइज करके देख सकते हैं क्योंकि सब कुछ रिकॉर्डेड होने वाला है। ओके माय डियर फ्रेंड्स, हम लोग आगे चलते हैं। Alok, it's not very important कि कितना ज्यादा इंटरनल माइनिंग कोल में हो सकता है, कितना, ये पूरी तरीके से लॉ ऑफ सीज के डॉक्यूमेंट में बताया गया है कि कितना माइनिंग हो सकता है। ये आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, आपको सिर्फ इतना याद रखना है कि इस प्रकार की ओशियन माइनिंग के लिए या सी फ्लोर माइनिंग के लिए कौन सा कानून है और कौन सी बॉडी है जो रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाती है। Is that clear? Alok Raji, it's not very important, don't go that way, ठीक है ना, उस उतनी आवश्यकता नहीं है आपको जानकारी रखने की कि लॉ ऑफ सीज क्या कहता है। जब आप कभी इंटरनेशनल रिलेशंस में पीएचडी करेंगे तब आपको शायद इस चीज की जरूरत पड़ेगी। Is that clear? चलिए दोस्तों हम लोग आगे बढ़ते हैं अगली न्यूज की तरफ। अगली न्यूज हमारी क्या कहती है, इसको जरूर पढ़िएगा आप सब, जरूर पढ़िएगा। हाँ, कुछ बच्चे मुझसे पूछ रहे हैं कि सर कंट्रोल किसका है वहां पर। देखिए, देखिए लॉ ऑफ सीज क्या कहता है, मैं एक और चीज जो सुमित कुमार ने पूछा बताता हूं दोस्तों। लॉ ऑफ सीज या फिर शॉर्ट में इसे आप अंक्लॉस कहते हैं, वो क्या कहता है दोस्तों? किसी भी कंट्री के, किसी, जैसे हमारा इंडिया है, राइट, इंडिया, इंडिया की जो बॉर्डर, इंडिया की जो बॉर्डर्स हैं, जैसे ये इंडिया का बॉर्डर है, ओके, यहां से लेकर 200 नॉटिकल माइल्स, राइट, समुद्र में दूरी को नॉटिकल माइल्स में हम लोग मेजर करते हैं, 200 नॉटिकल माइल्स तक इंडिया किसी भी प्रकार की माइनिंग कर सकता है। ये पूरी तरीके से इंडिया के कंट्रोल में आता है। मैं अपनी बात को पुनः दोहराता हूं, मैं आपको बताऊंगा कभी exclusive economic zones, right, right, इन सब चीजों को। फिलहाल आप मोटा माटी इतना समझिए कि इंडिया, इंडिया अपनी बाउंड्रीज से यहां से, यहां से, यहां से 200 नॉटिकल माइल्स, कितना, 200 नॉटिकल माइल्स तक ओशियन बेड में जाकर एक्सप्लोरेशन कर सकता है, माइनिंग कर सकता है और किसी से पूछने की जरूरत भी नहीं है। ना केवल इंडिया, कोई भी कंट्री लॉ ऑफ सीज ये कहता है कि अपनी जो कोस्टल रीजन से 200 नॉटिकल मील्स, माइल्स तक जा करके आप, अ, एक्सप्लोरेशन कर सकते हैं, माइनिंग कर सकते हैं। लॉ ऑफ सीज यानी अंक्लॉज आपको इसकी परमिशन देता है। लेकिन दोस्तों जिस, अ, जगह की हम बात कर रहे हैं, निकिटिन सी माउंट, वो इंडिया से बहुत दूर है, यानी 200 नॉटिकल माइल से बहुत दूर। श्रीलंका का जो ज्यूरिसडिक्शन है 200 नॉटिकल माइल्स का, उससे भी बहुत दूर, और चाइना का जो 200 नॉटिकल माइल्स है उससे भी बहुत दूर। तो एक्चुअली में जो निकिटिन सी माउंट है जिसको लेकर इंडिया और चाइना के बीच में विवाद चल रहा है, ये एक न्यूट्रल ग्राउंड पर है, राइट, यानी किसी के ज्यूरिसडिक्शन में नहीं आता, इसलिए यहां पर कोई भी पार्टी, चाहे वो इंडिया हो चाइना, राइट, वो माइनिंग कर सकते हैं, but with the permission of, with the permission of International Sea Bed Authority, with the permission of International Sea Bed Authority. दोस्तों पूरे, पूरे, अ, वर्ल्ड में अगर हम बात करें, पूरे, ओके, पूरे वर्ल्ड में करीब करीब ओशियन का 60%, पूरे वर्ल्ड में जितना भी ओशियन है, 60% of the ocean comes under neutral ground. Only 40% of the ocean area comes under the jurisdiction of different different countries. 60% of the ocean area all across the world comes under neutral ground, which is governed by the law of seas. Is that clear, my dear friends? No, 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 no. Uh, <laughs> Arush Bhargav ji, this is not possible, right? Uh, if such type of, uh, such type of, uh, borders co conflict will occur, then once again we have law of seas to solve the dispute. Arush Bhargav ji, if there is such type of coincidence, halaki that's not possible. But if some aberration comes, if some exception comes, that there is a conflict or there is some overlapping of, uh, marine jurisdiction, then it will be solved by definitely the law of seas. The United Nations law of seas will adjudicate on this matter. Is that clear? So we have laws. Such type of disputes can be solved through laws, law enforcement agencies and international organizations. Don't worry about it.
Is that clear? होता ही है, बिल्कुल सही बात है। चाइना और वियतनाम के बीच में विवाद चल रहा है, जहां चाइना बुली करने की कोशिश कर रहा है फिलीपींस और दूसरी कंट्रीज को। चलिए हम आगे चलते हैं दोस्तों। अगला हमारा खबर क्या कहता है, बड़ी इंपॉर्टेंट खबर डिस्कस की हमने दोस्तों। अगली हमारी खबर क्या कहती है, ये भी बड़ी ही इंपॉर्टेंट खबर है दोस्तों। Employment scenario in India grim says ILO. दोस्तों आईएलओ के बारे में हमने चर्चा कुछ दिन पहले की थी, ओके। आईएलओ के बारे में, अच्छा आपको कोई क्वेश्चन तो जरा बता दीजिए, 30 सेकंड का मैं पॉज ले रहा हूं, कोई क्वेश्चन आपके हो तो आप लोग पूछ सकते हैं। चलिए दोस्तों हम अगली खबर की तरफ मूव करते हैं। Employment scenario in India grim says ILO report. दोस्तों ये आईएलओ क्या है सबसे पहले समझने की कोशिश कीजिए। ये आईएलओ, इसके बारे में चर्चा हुई थी। आईएलओ का फुल फॉर्म है इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन। एग्जाम के लिए बड़ा ही इंपॉर्टेंट दोस्तों, इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन। ओके, ये एस्टेब्लिश कहां हुआ, इसका हेडक्वार्टर क्या है और ये काम क्या करता है, ये हमें समझना बहुत जरूरी है। सबसे पहले इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन दोस्तों 1919 में, 1919 में यानी फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद आईएलओ को बनाया गया था। Is that clear? This is very important दोस्तों। अच्छा, इसके बाद इसके पास आज करंटली 187 मेंबर्स हैं, यानी ज्यादातर कंट्रीज जो वर्ल्ड के हैं वो इसके मेंबर्स हैं। इसका headquarter very important, very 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 important for your mock और फॉर योर एग्जामिनेशन, जिनेवा में दोस्तों इसका क्या है, हेडक्वार्टर है। और इंडिया हमेशा से इसका मेंबर रहा है, यानी right from Uh, right from the inception, right from the starting, India has been a member of, या फिर हम कह सकते हैं India is a founding member. Founding माने जब से ये बना है तब से इंडिया जो है वो आईएलओ का मेंबर है। ओके, इसके बारे में एक और फैक्ट बड़ा इंपॉर्टेंट है। 1969 में दोस्तों इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन को, जो कि एक यूएन बॉडी है, यूएन बॉडी है जो लेबर और लेबर इश्यूज, लेबर और लेबर इश्यूज से डील करती है, 1969 में दोस्तों वेरी इंपॉर्टेंट इसे नोबेल पीस प्राइज मिल चुका है, राइट। नोबेल पीस प्राइज मिल चुका है। नोबेल पीस प्राइज से हम लोग बात करते हैं दोस्तों नोबेल प्राइज की। कोई मुझे बता सकता है नोबेल प्राइज स्टार्ट कब हुए थे? Please tell in comment section and please tell in your chat boxes, right. Nobel prize start कब हुए थे, ये मेरा आपसे प्रश्न है। Is that clear? So these are 3-4 facts which is very important to ILO. ILO publishes its report on labor, labor issues, labor performance, okay, the conditions of labor, the upliftment of labor, इन सब चीजों के बारे में लेबर जो है इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन काम करता है। दोस्तों अभी हाल ही में इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन ने अपनी एक रिपोर्ट पब्लिश की है with reference to India, and what does this report, uh, says, हम इसके बारे में बात करते हैं जिसकी वजह से हम ये टॉपिक पढ़ रहे हैं।
दोस्तों, इंटरनेशनल लेबर रिपोर्ट जो है वो इंडिया के बहुत ही क्रिटिकल एम्प्लॉयमेंट सिनेरियो के बारे में बात करता है, बड़े क्रिटिकल एम्प्लॉयमेंट सिनेरियो के बारे में बात करता है। इसने अपने स्टैटिस्टिक्स में, अपने डेटा में ये बात बोला है कि हमारे यहाँ जो अनएम्प्लॉयमेंट रेट थी, यानी बेरोजगारी की दर, अनएम्प्लॉयमेंट रेट, वो सन 2000 में, 2000 में, यानी आज से 24 साल पहले सिर्फ 35.2% हुआ करती थी। Okay, I am repeating my words, I'm repeating my words again. According to the reports of International Labour Organization, India was having unemployment rate of just 35.2%, just 35.2% in the year 2000. But this unemployment rate, this unemployment rate has risen to a gigantic level in 2024 and it has reached to 65.7%. Okay, दोस्तों, ये रिपोर्ट कहती है आईएलओ की कि हमारा जो अनएम्प्लॉयमेंट रेट है, मैं भी एक्सप्लेन करूँगा कि अनएम्प्लॉयमेंट रेट क्या होती है, कुछ टर्मिनोलॉजीज पे हम बात करेंगे। अनएम्प्लॉयमेंट रेट हमारे यहाँ 2000 में, सन 2000 में 35.2% हुआ करती थी और अभी यानी 2024 में हमारी अनएम्प्लॉयमेंट रेट जो है वो करीब करीब 67% पहुँच चुकी है, यानी पैंतीस दूनी सत्तर, थर्टी फाइव टू सेवेंटी, लगभग लगभग हमारी अनएम्प्लॉयमेंट रेट दोस्तों डबल हो गई है and it is a cause of concern. Sorry, 65% हो गई है, सॉरी नॉट 67 बट 65 जो कि बहुत ज्यादा है। ओके, लगभग लग डबल से थोड़ा सा ही कम है। तो it is a great cause of concern not only for us but for Indian government as well, that why such, why there is such a gigantic upliftment, increment, exponential increment in unemployment in India. दोस्तों ध्यान रखिएगा कि इसके बारे में अगर हम बात करें, कुछ और बातें जो इसने बोली हैं, ओके, कुछ टर्मिनोलॉजीज डिस्कस करते हैं दोस्तों। सबसे पहले लेबर फोर्स क्या होती है, आइए समझने की कोशिश करते हैं। अखबारों में आपको एक टर्म मिलेगी, लेबर फोर्स। लेबर फोर्स का मतलब क्या होता है दोस्तों? जितने भी लोग हमारे देश में काम कर रहे हैं, जरा गौर से सुनिएगा, ओके, जितने भी दे, जितने भी लोग, जितने भी हमारे देश में काम कर रहे हैं वो लेबर फोर्स में इंक्लूडेड हैं, प्लस जितने भी लोग काम करने की इच्छा रखते हैं लेकिन काम नहीं मिल रहा है, राइट। अब मैं अपनी बात को पुनः दोहराता हूँ, जो लोग हमारे देश में काम कर रहे हैं प्लस करना चाहते हैं प्लस या काम ढूंढ रहे हैं, वो सब कोई लेबर फोर्स का हिस्सा है। Is that clear? मैं अपनी बात को पुनः दोहराता हूँ दोस्तों, those people who are working in working plus those who are having intention to work and those who are having search of work, all are included in labor force. और इसके लिए एक और टर्म इंक्लूडेड है, एक और टर्म यूज की जाती है, labour force participation rate. Okay, so what does the labour force participation rate is? Labour force participation rate क्या है? जो लोग काम कर रहे हैं प्लस जो लोग ढूंढ रहे हैं प्लस जो लोग काम करने की इच्छा रखते हैं, इन सभी लोगों को मिला करके हम कहते हैं labour force participation rate.
अब अगले प्रश्न पर आते हैं कि सर अनएम्प्लॉयमेंट रेट किसे कहते हैं। अनएम्प्लॉयमेंट रेट का मतलब होता है number of people unemployed divided by total labour force या फिर total labour force participation rate, जो मैंने अभी आपको एक्सप्लेन की, और वो कितनी हाई जा चुकी है, 67%, 67% जो है। वेरी गुड सन्यासी बनात जी, आलोक राज जी, 1901, बहुत अच्छे। अच्छा, किसने शुरू किया था? अगला प्रश्न, नोबेल प्राइज किसने शुरू किया था, इसके बारे में भी मुझे बताएँ। तब तक मैं अपनी डिस्कशन जारी, जारी रखता हूं। दोस्तों, ये अनएम्प्लॉयमेंट रेट यानी total total people who are employed unemployed divided by total labour force आज की डेट में आ चुकी है हमारी 67% पर। This is a great cause of concern and this is a alarming bell for our authorities that please do something to increase employment scenario and decrease unemployment rate in India. Unemployment rate in India. दोस्तों, elections are going on, elections are going on. हमारे देश में दो ढाई महीने के बाद, तीन महीने के बाद एक नई सरकार अपना जगह ले लेगी, और ऐसे में इस रिपोर्ट का आ जाना, इस रिपोर्ट का आ जाना सभी पॉलिटिकल पार्टीज के लिए एक वार्निंग है या अलार्मिंग, अलार्मिंग सिग्नल है कि भाई अपने अपने पॉलिसीज में, अपने अपने इलेक्शन मैनिफेस्टोज में आप एम्प्लॉयमेंट को एक बहुत बड़ा मुद्दा बना सकते हैं। ये रिपोर्ट ये बताती है कि भारत में लगातार एम्प्लॉयमेंट का सिनेरियो ग्रिम यानी कमजोर होता जा रहा है। तो जितनी भी पॉलिटिकल पार्टीज इलेक्शन फाइट कर रही हैं उनके लिए ये रिपोर्ट आई ओपनर हो सकती है कि वो अपने इलेक्शन मैनिफेस्टो में यानी चुनावी घोषणा पत्र में या चुनावी मुद्दों में एम्प्लॉयमेंट का जो मुद्दा है उससे पुश करें। That can be very catchy among the youths, that can give them lot of votes. दोस्तों, इलेक्शन होता किस लिए है? इलेक्शन इसलिए नहीं होता कि कोई सरकार जीते या कोई सरकार बने। इलेक्शन इसलिए होता है कि हम जैसे नागरिकों के मुद्दों को, इश्यूज को, कंसर्न को सेंट्रल पोजीशन मिले इलेक्शन के इश्यूज में। Is that clear? मतलब those interest which are related to us, those interest, those issues which are related to our daily life or survival, that should be given a center space, a central position, a central theme in the electoral process. Okay, and the government should be formed. Government should be formed, election should be won or lose on people's issues, those issues which are related to people, those issues which are not related to people, those issues which have a very minimal effect on people's survival, people's upliftment, people's development, must not be given primacy, must not be given priority in the electoral issues or electoral process. Is that clear? मेरा इशारा किस तरफ है दोस्तों, आप सब समझ गए होंगे। एक तरफ ये रिपोर्ट है जो बहुत ही बहुत ही गंदी पिक्चर पेश कर रही है हमारे देश की। ओके, कोई प्रश्न है तो आप सब पूछ सकते हैं।
कोई प्रश्न है तो आप सब पूछ सकते हैं मेरे प्यारे दोस्तों, कोई भी प्रश्न हो। ये बड़ी ही इंपॉर्टेंट रिपोर्ट है, आप सब इसे पढ़ लीजिएगा प्लीज। एक और आर्टिकल आया है आज, आज अनएम्प्लॉयमेंट पे दो, दो आर्टिकल्स आए हैं, राइट। आज एम्प्लॉयमेंट पर दो आर्टिकल्स आए हैं, तो प्लीज आप सब इसे देख लीजिएगा, प्लीज आप सब इसे देख लीजिएगा। अच्छा देखिए, अब इसका आप लोग बोलोगे सर सोल्यूशन इसका क्या हो सकता है। सबसे महत्वपूर्ण चीज देखिए, एक इसके पीछे कारण क्या है। सबसे पहले कारण है क्रेविंग फॉर गवर्नमेंट जॉब। हमारे यहां सिर्फ सरकार की गलती नहीं है, अनएम्प्लॉयमेंट रेट इतनी ज्यादा हाई होने के लिए सबसे एक, एक बहुत बड़ा कारण रिस्पॉन्सिबल है, वो है craving for government job. Government jobs के लिए इतनी ज्यादा क्रेविंग, इतनी ज्यादा क्रेविंग जो है वो हमारे यूथ्स को कंप्लीटली एक डिफरेंट डायरेक्शन में ले जाती है। अपने यूथफुल एनर्जीज को आठ आठ दस दस साल तक सिर्फ गवर्नमेंट जॉब्स का पीछा करने के लिए दौड़ा कर रखती है। ऐसे में उनकी यूथफुल एनर्जी जो उनको कुछ और बना सकती थी, वो अपने स्किल्स के दम पर, अपनी एंटरप्रेन्योरशिप स्किल्स के दम पर या फिर किसी दूसरे स्किल्स के दम पर कुछ और बहुत अच्छा कर सकते थे, लेकिन समाज उनसे जो सरकारी नौकर बनने की अपेक्षा रखता है, इसकी वजह से ये पूरा का पूरा खामियाजा भुगतना पड़ रहा है। Is that clear? एक सबसे बड़ा कारण ये है दोस्तों। इसके बाद आप देखिए ना, अभी यूपी में, राइट, अब यूपी में आपने देखा कि किस प्रकार जो है एक कांस्टेबल की वैकेंसी आई थी, उसमें 50 लाख लोगों ने फॉर्म भरा था। ओके, स्पेशल ट्रेन्स चलवानी पड़ गई थी कांस्टेबल की वैकेंसी के लिए। रेलवे की नब्बे हजार वैकेंसी के लिए दो या चार करोड़ लोगों ने फॉर्म भरा था से तीन साल पहले। काफी ज्यादा इस चीज को लेकर भी अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर, इंटरनेशनल लेवल पर हमारी थू-थू हुई थी कि नब्बे हजार वैकेंसी के लिए चार करोड़ लोग पीछा कर रहे हैं, और वो गन लाइन मैन और एक लो स्किल जॉब थी, लो स्किल जॉब्स के लिए आई थी वो, वो पूरी की पूरी वैकेंसी, और उसमें पीएचडी मास्टर्स किए हुए, पीएचडी किए हुए, मतलब अच्छी अच्छी डिग्री लिए हुए जो हमारे यूथ्स हैं, उन्होंने उसका फॉर्म भरा था। And they were aspiring to become a small government servant, because हमारा सोशल स्ट्रक्चर या एक प्रकार से सोशल एक्सपेक्टेशन जो है हमारे यूथ्स की, हमारे यूथ से ये की जाती है कि वो जल्दी से एक सिक्योर्ड गवर्नमेंट जॉब लेकर आराम से बैठकर सेटल हो जाएंगे दोस्तों। और ये किसी भी देश की प्रगति के लिए, किसी भी देश की उन्नति के लिए अच्छी चीज नहीं है। आप देख सकते हैं हमारे यहां 65% अनएम्प्लॉयमेंट रेट हो गया है। उसके पीछे एक बड़ी वजह, बड़ी वजह हमारे यूथ्स का सरकारी नौकरी के पीछे अंधाधुंध पीछा करना है। ओके, आप कोई उद्यम शुरू कर सकते हैं, एंटरप्रेन्योर बन सकते हैं, आप अपने स्किल का यूज करके कोई दूसरा काम शुरू कर सकते हैं, आप प्राइवेट जॉब भी कर सकते हैं, which is no less than a government job, which is no less than a government job.
बट नहीं, ठीक है, एक बहुत बड़ा कारण यह है। दूसरा सबसे बड़ा कारण है दोस्तों स्किल गैप। दूसरा सबसे बड़ा कारण है स्किल गैप। हमारे बहुत सारे इंडस्ट्रीज ने, यानी एम्प्लॉयर्स ने, एम्प्लॉयर्स ने, इंडस्ट्रीज ने यह आरोप लगाया है कि हमारे यहाँ के कॉलेजेस और स्कूल्स जो प्रोडक्ट पैदा करते हैं वो बिल्कुल भी एम्प्लॉयेबल नहीं है। एम्प्लॉयेबल यानी उनको तुरंत हायर करके नौकरी नहीं दी जा सकती। They lack the necessary skills to be employed. एक रिसर्च के मुताबिक दोस्तों हमारे देश में सिर्फ 4% लोग, हमारे देश में वो लोग जो ग्रेजुएट होकर मार्केट में जॉब सीकर यानी नौकरी तलाशने के लिए निकलते हैं, सिर्फ 4% लोग ही उसमें से स्किल्ड होते हैं कि उन्हें सीधे एकोमोडेट कर दिया जाए जॉब में। ये इंडस्ट्री की और बहुत सारे एम्प्लॉयर्स की कंप्लेन है कि हमारी जो डिमांड है स्किल्स की वो कॉलेजेस और स्कूल्स और यूनिवर्सिटीज पूरा नहीं कर पा रहे हैं। ये भी दोस्तों एक बहुत बड़ा, बहुत बड़ा कारण है हमारे देश में अनएम्प्लॉयमेंट रेट के इतने हाई होने का। तो जरूरत है स्किल डेवलपमेंट की। हमारे देश में जो यूनिवर्सिटीज हैं, कॉलेजेस हैं, अकेडमीज हैं, इनका बहुत ज्यादा ध्यान होना चाहिए बच्चों के स्किल डेवलपमेंट पर, ताकि वो जॉब मार्केट में स्ट्रगल ना करें, सीधे एम्प्लॉयड हो जाएं। ये अगर मैं बात करूं 4%, चाइना में ये 38% है, यानी करीब करीब जितने बच्चे यूनिवर्सिटीज से पास होकर निकलते हैं, कॉलेजेस से पास होकर निकलते हैं, उसमें से 38 टू 40% बच्चों के पास स्किल होती है, यानी करीब करीब हमारे यहां से 10 गुना ज्यादा, 10 गुना ज्यादा। तो इस स्किल गैप को फिल करना है हमको दोस्तों। यानी स्किल गैप का मतलब जो इंडस्ट्रीज डिमांड करती हैं, राइट, जो स्किल्स इंडस्ट्री डिमांड करती हैं और जो स्किल्स हमारी कॉलेज और यूनिवर्सिटीज बच्चों को देती हैं, इस स्किल गैप को जो बहुत ज्यादा है इसे कम करने की जरूरत है ताकि हम अपने एम्प्लॉयमेंट सिनेरियो को देश में बदल सकें। आई होप इट्स क्लियर. ऐसे न जाने कितने कारण हैं, मैंने दो, दो मुख्य वजह आपको इसके बारे में बताया। तीसरा सबसे महत्वपूर्ण कारण दोस्तों यह है कि हम, हमारे यहां जो एंटरप्रेन्योरशिप, एंटरप्रेन्योरशिप को लेकर के एक अलग प्रकार का एटीट्यूड है। We have a very negative attitude towards entrepreneurship. कोई भी बाप नहीं चाहता, राइट, या कोई भी परिवार नहीं चाहता कि, अ, उसका बेटा एंटरप्रेन्योर बने, because it's too risky, it's too risky. हमारे यहाँ एंटरप्रेन्योरशिप को लेकर नेगेटिव एटीट्यूड बचपन से ही बच्चों में डाल दिया जाता है। नो कि entrepreneurship is too risky, business can be too risky, business डूब जाएगा, राइट, और तुम कंगाल हो जाओगे, इट्स बेटर टू जॉब करो, कम से कम फिक्स्ड इनकम आएगी। तो ये जो बच्चों को बचपन से ही डाल दिया जाता है दिमाग में कि तुम्हें जॉब सीकर बनना है ना कि जॉब क्रिएटर, ये बहुत बड़ा, बहुत बड़ा प्रॉब्लम है। मोदी सरकार पिछले 10 साल से लगातार ये कोशिश कर रही है कि किस प्रकार इसके एटीट्यूड को चेंज किया जाए। बहुत सारी अलग-अलग स्कीम्स लाई गई हैं जिसमें interest free loans, right, interest free loans जो हैं किसी भी बड़े उद्यम को, एंटरप्रेन-, एंटरप्रेन्योरशिप को शुरू करने के लिए हमारी सरकार देती है, ताकि इस कल्चर को, इस सोच को, इस एटीट्यूड को बदला जा सके कि हमारे यहां के लोग जॉब क्रिएटर्स बने ना कि जॉब सीकर्स।
दूसरे देश जो डेवलप देश हैं वहां पर दोस्तों जॉब क्रिएशन पर ज्यादा ध्यान दिया जाता है, ना कि जॉब सीकिंग पर। ओके, ध्यान रखिएगा, इसीलिए वो देश आगे हैं। तो कुछ सोच में परिवर्तन करने की जरूरत है, इसमें टाइम लगेगा लेकिन करना पड़ेगा अगर हमको हमारे देश को विश्व की एक महाशक्ति बनानी है। Is that clear my dear friends? चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। तो इस रिपोर्ट को देखिएगा, इस पे दो रिपोर्ट्स आई हैं, एक editorial भी आया है, उस पर भी मैंने पूरा डिस्कशन अभी कर दिया, एक साथ दोनों एडिटोरियल्स को बस्ट कर दिया है, आप लोग उस पर देखिएगा। आगे चलते हैं, बड़ी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट खबरें आई हैं दोस्तों आज। ये तो पॉलिटिकल न्यूज है, कोई क्वेश्चन तो आप लोग पूछ सकते हैं मुझसे, कोई भी क्वेश्चन, किसी भी प्रकार का क्वेश्चन आप लोग पूछ सकते हैं। चलिए, तो मैं, अगर आपका क्वेश्चन नहीं पूछता तो मैं पूछता हूं। स्टार्टअप्स योजना मध्य भारत में हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने राइट स्टार्टअप स्कीम कब शुरू की थी? आपके एग्जाम के लिए important question. Startup scheme, startup scheme यानी जहां पर सरकार स्टार्टअप्स के लिए हमारे यूथ्स को मोटिवेट करती थी कि आप स्टार्टअप्स ओपन कीजिए, यानी आप जॉब क्रिएटर्स, जॉब क्रिएशन कीजिए, ना कि जॉब सीकिंग कीजिए। ये स्टार्टअप स्कीम हमारे देश में कब, डेट के साथ आप सब बताइए कब शुरू की गई थी। और दूसरा, नेशनल स्किल डेवलपमेंट स्कीम भी हमारे देश में कब शुरू की गई थी? इन दोनों के ईयर फटाक से आप मुझे बताइए, तब तक मैं अगले स्कीम पे, अगले पे चलता हूं। ये सारी पॉलिटिकल न्यूज है दोस्तों, इन पॉलिटिकल न्यूज पर हम लोग कुछ नहीं कर सकते, ठीक है। अच्छा, ये एक खबर ने मेरा, अ, कह सकते हैं एक बड़ा इंपॉर्टेंट कैच खींचा। Once again judiciary is in news, once again. Very good, very good Aarush, बहुत अच्छे। बता तो दे, मैंने दो क्वेश्चन पूछे, स्टार्टअप स्कीम की बात कर रहा है या फिर नेशनल स्किल डेवलपमेंट स्कीम की बात कर रहा है? नेशनल स्किल डेवलपमेंट स्कीम की बात कर रहा है या स्टार्टअप की बात कर रहा है? अरे प्रियंका जी, आप पुराने क्वेश्चन का आंसर कर रही हैं 1901। मैंने पुराना क्वेश्चन पूछा था कि नोबेल प्राइज कब शुरू हुआ था। I am asking a different question guys, please listen to my question. I have asked two questions, दो क्वेश्चंस हैं। National skill development scheme, skill development जिस पर अभी चर्चा मैंने थोड़ी देर पहले की, ये कब शुरू हुई? और दूसरा स्टार्टअप स्कीम या स्टार्टअप योजना हमारे देश में कब शुरू की गई, इसको लेकर आप सब बताइए। एक आंसर तो आ गया, बाकी दो आंसर्स भी आइए। आइए दोस्तों, हम इस न्यूज की तरफ आगे बढ़ते हैं। चलो जल्दी आंसर करो, हम तब तक पानी पी लेते हैं, जल्दी quickly. Very good, very good Sanavi Banat ji, national skill development programme 2014 में आया था। वेरी गुड, 2015 में आया था। वेरी नाइस, बहुत अच्छे, ठीक। और 2016 में हमारा स्टार्टअप आया था। वेरी गुड, आइए फटाक से हम इस, इस स्कीम की तरफ ध्यान देते हैं दोस्तों। ये स्कीम हमारी क्या कहती है? बॉम्बे हाई कोर्ट सेट्स, ओके, ये स्कीम बोल रहा हूं, ये न्यूज क्या कहती है, स्कीम निकल रहा है मेरे मुंह से, स्कीम स्कीम की बातें करके। ये हमारा अखबार, अ, की खबर क्या कहती है? Bombay high court sets aside election commission notification for by election in Akola west constituency. दोस्तों दो तीन चीजें डिस्कस करनी है। ये बाई इलेक्शन क्या होता है, बॉम्बे हाई कोर्ट ने क्या वर्डिक्ट दिया और कौन से एक्ट का कौन सा प्रोविजन का हवाला देते हुए यानी रेफरेंस देते हुए ये, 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 अ, पूरी की पूरी न्यूज आई है। दोस्तों सबसे पहले समझने की कोशिश कीजिए बाई इलेक्शन क्या होता है। सपोज करिए दोस्तों कोई एमएलए या MP which is an elected person, कोई एमएलए या MP which is who is an elected person, अगर ये किसी भी वजह से इसकी डेथ हो गई in between his tenure, in between his tenure he has been given a tenure of 5 years, so if in between his tenure he died, okay, or he is disqualified, or he is disqualified, so because of death or because of disqualification, if the seat of an MLA or MP who is supposed to rule for 5 years becomes vacant, becomes, becomes vacant, so that particular constituency, जो ये सीट खाली हो गई है कि डेथ की वजह से, डिस्क्वालिफिकेशन की वजह से, can not remain unrepresented, can not remain unrepresented. अगर किसी की डेथ हो गई या डिस्क्वालिफिकेशन हो गया तो जल्दी से हमें दूसरा चुनाव कराना पड़ेगा। ध्यान रखिएगा, can not remain unrepresented. तो वैकेंसी के बाद हमारा रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट 1951 ये कहता है, जरा ध्यान से सुनिएगा, न्यूज में है, हमारा रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट 1951 कहता है कि ऐसे केस में अगर कहां किसी भी एमएलए या एमपी की डेथ हो गई, डिस्क्वालीफाई हो गया, मोटा माटी वो सीट वैकेंट हो गई, परमानेंट वैकेंसी वहां पर आ गई, तो आपको 6 मंथ्स के अंदर जो है वो चुनाव कराना पड़ेगा। तो दोस्तों ऐसी ही एक सीट थी, <clears throat> ऐसी एक सीट थी अकोला, जहां के जो हमारे, अ, कैंडिडेट थे, जो हमारे, अ, शायद एमपी थे, अ, लेट मी बी क्लियर, हमारे उनके जो, हाँ, उनके जो एमएलए थे गोवर्धन शर्मा जी, उनकी डेथ हो गई, गोवर्धन शर्मा जी की डेथ हो गई और उसकी वजह से वो सीट जो है वो खाली हो गई और इलेक्शन कमीशन ने नोटिफिकेशन जारी किया कि उस सी-, उस सीट पर बाई पोल या उपचुनाव कराया जाएगा और इसके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में एक याचिका या लिटिगेशन दायर कर दी गई और लिटिगेशन के बाद सुप्रीम कोर्ट का वर्डिक्ट आया। क्या आया, आइए हम इस चीज को समझते हैं। दोस्तों अभी थोड़ी देर पहले मैंने एक एक्ट के बारे में बात की, रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट 1951, वो ये, और उसका भी सेक्शन 151, ध्यान रखिएगा सेक्शन 151, आज नहीं तो कल आप इसे पढ़ेंगे। सेक्शन 151 ए क्या कहता है? सेक्शन 151 ए कहता है कि अगर किसी भी प्रकार की वैकेंसी किसी भी एमएलए या एमपी की डेथ या फिर डिस्क्वालिफिकेशन की वजह से होती है, ओके, किसी भी प्रकार की वैकेंसी किसी एमएलए या एमपी के डेथ या डिस्क्वालिफिकेशन की वजह से होती है तो उसे 6 मंथ्स के अंदर भर लिया जाना चाहिए, यानी चुनाव कराकर नए व्यक्ति को वहां का एमएलए या एमपी बना दिया जाना चाहिए। लेकिन लेकिन अगर ये वैकेंसी उन कंडीशंस में हुई है कि अगला चुनाव बस होने ही वाला है, यानी पांच साल का टेन्योर कंप्लीट होने ही वाला है और अगले छह महीने या एक साल के अंदर चुनाव वैसे भी होने वाला है, तो फिर बाईपोल या उपचुनाव वैकेंसी क्रिएट होने की वजह से नहीं होगा। मैं अपनी बात को पुनः दोहराता हूं। The section 151 of Representation of People's Act says that if there is any type of vacancy because of death or disqualification of any member, then Election Commission of India should notify, should conduct the election within 6 months and fill that vacancy. But if, if the tenure of that person who has died or disqualified is about to be completed and less than 1 year is remaining, less than 1 year is remaining for the next election to be conducted, then there is no need to conduct election, there is no need to conduct bypoll. और दोस्तों यही हुआ था इस पूरे के पूरे खबर में। नवंबर में उनकी डेथ होती है, राइट, लास्ट ईयर नवंबर में डेथ होती है और इस साल सितंबर में महाराष्ट्र में वैसे भी स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली के इलेक्शंस होने वाले हैं, यानी नवंबर में उनकी डेथ होती है तो मुश्किल से 8-10 महीने के बाद दोबारा इलेक्शन वैसे भी होने वाले हैं। तो उसके बावजूद भी इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने कहा कि इलेक्शन कराएंगे। सुप्रीम कोर्ट ने कहा यह सेक्शन 151 का वॉयलेशन है, यानी डिस्क्वालिफिकेशन एक ऐसे टाइम पर हुआ कि सिर्फ एक साल से कम का समय बचा हुआ है दूसरे फ्रेश इलेक्शन होने में, तो अब इलेक्शन कमीशन को जरूरत नहीं है नया इलेक्शन कराने की। Is that clear? ये है सेक्शन 151A of Representation of People's Act, पता होना चाहिए दोस्तों। कोई क्वेश्चन आप सबके हो तो आप सब मुझसे पूछ सकते हैं। चलिए दोस्तों आगे चलते हैं हम अगले न्यूज की तरफ। अगली न्यूज हमारी क्या कहती है? अगली न्यूज सारी पॉलिटिकल न्यूज है दोस्तों, इस पर हमको नहीं जाना है। आइए हम एडिटोरियल्स की तरफ अब मूव करते हैं। एडिटोरियल की तरफ क्या कहता है ये न्यूज जरा पढ़ लीजिएगा। सुप्रीम कोर्ट ने कुछ नए ऑर्डर्स दिए हैं, राइट, कि मीडिया की, प्रेस की फ्रीडम डेमोक्रेसी के लिए कितनी इंपॉर्टेंट है। ये न्यूज आप सब जरूर पढ़ लीजिएगा, बड़ी सिंपल सी न्यूज है, I am not going into it.
तो दोस्तों, हमने एक दिन यूनाइटेड नेशन को क्रिटिसाइज किया था। थोड़े दिन पहले हमने यूनाइटेड नेशन को क्रिटिसाइज किया था, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल को क्रिटिसाइज किया था। दोस्तों, उस दिन हमने अपने कुछ प्रीवियस लेक्चर्स में यूनाइटेड नेशन के स्ट्रक्चर को समझा था और हमने ये डिस्कस किया था कि किस प्रकार यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल का जो वीटो पावर है उसकी वजह से प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती, प्रॉब्लम और बढ़ जाती है। अभी कुछ दिन पहले, कुछ दिन पहले ओके, इजराइल पैलेस्टीन वॉर पर इजराइल पैलेस्टीन वॉर पर अमेरिका ने वीटो करके पूरी की पूरी प्रोसेस को डिरेल कर दिया था और इस प्रकार यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल किसी नतीजे पे नहीं पहुंच पाया था। इसके लिए आप पुराने वीडियोस देख सकते हैं। दोस्तों, कल के कल क्या खबर है, 25 मार्च का, सॉरी परसों का खबर है, इसमें बात बोली है कि आखिरी में यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल ने वो रेजोल्यूशन पास कर दिया जिसमें इजराइल और पैलेस्टीन यानी हमास जो कि टेरर ग्रुप है वहां का, उससे यह उम्मीद की जा रही है कि वो सीज फायर यानी युद्ध विराम करेंगे, यानी युद्ध को रोक देंगे। सीज फायर यानी फायर यानी फायर का मतलब युद्ध और सीज का मतलब रोक दो। तो अब जो है सिक्योरिटी काउंसिल से जो रेजोल्यूशन पास हुआ है, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के पांचों मेंबर्स ने, पांचों परमानेंट मेंबर्स में जिन्हें पी फाइव कहते हैं, रेफरेंस के लिए पुराने वीडियोस देखें, पी फाइव ने दोस्तों रेजोल्यूशन पास कर दिया है। इस बार किसी ने वीटो नहीं किया और ये उम्मीद की गई है कि अब जो है वो सीज फायर यानी युद्ध विराम यानी टू स्टॉप द वॉर, इसको लेकर के एक एग्रीमेंट जो है वो पास, एक रेजोल्यूशन जो है वो पास कर दिया है यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में। दोस्तों पी फाइव, अब आप बोलोगे ये कैसे पॉसिबल हुआ? जिन बच्चों ने पुराने लेक्चर्स देखे थे वो पी फाइव की कॉम्प्लेक्सिटी को समझते हैं कि किस प्रकार पी फाइव में अलग-अलग जो कंट्रीज हैं वो अपने अपने इंटरेस्ट की वजह से कभी भी एक कॉन्क्लूसिव डिसीजन पे नहीं पहुंच पाते। दोस्तों पी फाइव में कल यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका ने अपने आप को एब्सटेन कर दिया, यानी उस मीटिंग से उन्होंने पार्टिसिपेट नहीं किया। बचे सिर्फ चार कंट्रीज और चार कंट्रीज ने यह सीज फायर एग्रीमेंट या सीज फायर रेजोल्यूशन जो है वो पास कर दिया, जिसमें यह आग्रह किया गया है किससे? इजराइल से कि भाई तुमने बत्तीस हजार लोगों को मार दिया, चौहत्तर हजार से ज्यादा वहां पे घायल हो गए हैं, ओके, वहां पर तुमने घेरा लगा करके वहां को, वहां, पैलेस्टीन के लोगों को भूखा मार दिया, ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस हो रही है वहां पर, इतनी बुरी ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस हो रही है, अब भाई पीछे हट जाओ और बातचीत के माध्यम से किसी तरीके से मामले को सुलटा लो। ठीक है, उसने तुम पे अटैक किया, तुमने वहां के लोगों को मार दिया, अब और इसे डेवास्टेटिंग मत बनाओ। Don't aggravate this fight. Please come to negotiating table, have a discussion and resolve the dispute, because peace is very important for humanity. The kind of devastation, the kind of catastrophe the people of Palestine are facing from last four years is a cause of concern for all across the world, is a cause of concern for countries all across the world, because thirty-two thousand peoples have died. Women and children have died in Palestine.
So I hope the Israel will listen to the resolution passed by United Nations Security Council. Israel being a respected state, being a very great civilizational state, right, will listen to the resolution passed by the most powerful agency of United Nations Security Council. Is that clear, my dear friends? हालांकि कल बेंजामिन नेतन्याहू ने, जो कि इजराइल के प्राइम मिनिस्टर हैं, उन्होंने कल इस सिक्योरिटी काउंसिल के द्वारा पास किए गए रेजोल्यूशन की बहुत ज्यादा आलोचना या क्रिटिसिज्म किया। उन्होंने कंडेम किया इसको और फिर से बोला कि हमने थोड़ी शुरुआत किया था, हमास ने पहले घुस के हमको मारा था। अरे भाई, किसी ने घुस के मारा हो, तुमने तो उसके 10 गुना, 20 गुना, 100 गुना लोगों को ज्यादा मार दिया। ओके, बेंजामिन नेतन्याहू ने यह भी कहा कि बेंजामिन नेतन्याहू जो कि इजराइल के प्राइम मिनिस्टर हैं, उन्होंने यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, जिससे उम्मीद की कर रहे थे वो कि वीटो करेगा उसके पक्ष में, बिकॉज यूएस और इजराइल बहुत अच्छे दोस्त हैं, राइट। तो इजराइल को ये उम्मीद थी कि यूएस वीटो करेगा, लेकिन यूएस ने इस बार एब्सटेन कर दिया, क्योंकि यूएस को भी लगा कि अब ज्यादा हो रहा है भाई, तुमने बहुत ज्यादा आंधी मचा दी है, ठीक है अब किसी प्रकार से इस वॉर को कंक्लूजन पे ले चलो और पीस को रिस्टोर करो। आई होप इस न्यूज को आप देखिएगा दोस्तों, आप इस न्यूज को जरूर देखिएगा। ओके, बेंजामिन नेतन्याहू कल बहुत गुस्से में थे सिक्योरिटी काउंसिल के ऊपर और खास तौर से यूएसए के ऊपर, जो हमेशा उसके पक्ष में आकर अपना वीटो वोट या नेगेटिव वोट दे देता था। अब किसी ने अगर पूछा कि सर वीटो क्या होता है, तो मैं सिर्फ इतना बोलूंगा, बाबू पिछले वीडियोस को देख लो, हमने 20 या 21, अ, मार्च के आसपास के, देखिए आप लोग एक सीरीज में द हिंदू को देखेंगे तो काफी ज्यादा फायदा होगा, क्योंकि ये जो न्यूज है आज हमने पढ़ी, ये पिछले न्यूज के आगे का डेवलपमेंट है। कल जो न्यूज पढ़ेंगे हम वो आज के न्यूज के आगे का डेवलपमेंट होगा। तो it's like episodes in web series, it's like episodes in web series. तो अगर अभी भी आपने पिछले वीडियोस नहीं देखे हैं और आप डायरेक्टली इस वीडियो को देखने के लिए आ गए हैं, तो please friends go listen watch, right, the previous videos. Is that clear? तो दोस्तों ये बहुत ही अच्छा एक डेवलपमेंट हुआ है इंटरनेशनल लेवल पर। पिछले वीडियोस में मैंने यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल को बहुत ज्यादा क्रिटिसाइज किया था, ओके, कि उन्होंने अब अभी तक अरब इजराइल वॉर पर कोई डेवलपमेंट नहीं किया। कल 25 मार्च को डेवलपमेंट हो गया। हम यहां से कोई अपील करते हैं और लोग सुन लेते हैं, ऐसा लगता है कि सभी law prep का वीडियो देख रहे हैं। ओके, चलिए आगे देखते हैं आगे क्या है दोस्तों अगला। ओके, आ, एक बड़ा अच्छा, मतलब बहुत इस आर्टिकल को भी पढ़िएगा आप सब। Set the wheels in motion for a cyclist manifesto. अब ये साइक्लिस्ट मैनिफेस्टो क्या है दोस्तों, आ, ये आर्टिकल आप जरूर पढ़िएगा, बड़ा ही अच्छा और बड़ा इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। मतलब इसमें फैक्ट्स तो आपको देखने को नहीं मिलेंगे, लेकिन इसमें कुछ बड़ी ही अच्छी बातें आपको जानने को मिलेंगी। जैसे दोस्तों हमारा एक कमिटमेंट है, मैंने कई बार क्लास में आप सबसे कहा था, यस हम, हमारा एक कमिटमेंट है, हम यूनाइट, हम, हमने डिक्लेयर किया है खासतौर से, अ, कि 2070 तक, 2070 तक हम नेट जीरो एमिशन करेंगे। नेट जीरो एमिशन, एमिशन का मतलब कार्बन एमिशन जो हमारे होते हैं, जिसकी वजह से पॉल्यूशन बहुत ज्यादा हो रहा है, क्लाइमेट चेंज एक बड़ा मुद्दा बन रहा है, हमने 2070 तक नेट जीरो एमिशन करेंगे। कोई मुझे बता सकता है नेट नेगेटिव एमिशन करने वाली एकमात्र कंट्री पूरे वर्ल्ड में कौन सी है? पिछले वीडियो में मैंने बताया था आपको। ओके, तो हम 2070 तक नेट जीरो एमिशन करेंगे। ये आर्टिकल ये कहता है कि भाई अगर हम, अगर हम साइकिल, अगर हम साइकिल चलाना शुरू कर दें, राइट, साइकिल चलाना शुरू कर, कर दें तो ये हमारे एनवायरनमेंट के लिए बड़ा अच्छा है, ये हमारे हेल्थ के लिए बड़ा अच्छा है, ये हमारे जो नेट कार्बन एमिशन हम करना चाहते हैं, न्यूट्रल करना चाहते हैं 2070 तक, हम एक कार्बन न्यूट्रल कंट्री बनना चाहते हैं, ये इसके लिए बड़ा अच्छा है, ये इसके लिए बड़ा अच्छा है। तो साइकिल चलाने के बड़े अच्छे कुछ फायदे हैं, जैसे कि ये एमिशंस को रिड्यूस करेगा, हमारे लिए एक अल्टरनेटिव ट्रांसपोर्ट मैकेनिज्म डेवलप करेगा, इसके अलावा हेल्थ के लिए बहुत सेल्यूब्रियस है, मतलब, अ, बेनिफिशियल है। इसके अलावा दोस्तों एक और चीज ये बताते हैं, ओके, बड़ी शॉर्ट में, बड़े संक्षेप में इस बात को रखने वाला हूं। दोस्तों ये कह रहे हैं, राइट, ये कह रहे हैं कि आर्टिकल में ह-, हमारे ऑथर महोदय कह रहे हैं कि एक्चुअली में कुछ स्कीम्स, राइट, कुछ cycle distribution schemes, cycle distribution schemes, uh, sorry, bicycle distribution schemes, आप मैं शॉर्ट में बीडीएस बोलूंगा, बाइसिकल डिस्ट्रीब्यूशन स्कीम्स, और क्योंकि इस आर्टिकल में बीडीएस बोला है, कुछ गवर्नमेंट से शुरू की थी। वेस्ट बंगाल ने बाइसिकल डिस्ट्रीब्यूशन स्कीम्स शुरू की, यूपी गवर्नमेंट ने बाइसिकल डिस्ट्रीब्यूशन स्कीम शुरू की और एमपी गवर्नमेंट ने बाइसिकल डिस्ट्रीब्यूशन स्कीम शुरू की। ये बाइसिकल डिस्ट्रीब्यूशन स्कीम्स जो की वजह से, राइट, इन तीनों स्टेट्स में, इन तीनों स्टेट्स में एनरोलमेंट बढ़ गया। एनरोलमेंट यानी ज्योग्राफिकल डिस्टेंस की वजह से बहुत सारे गरीब इलाकों में लोग स्कूल नहीं जा पाते थे, राइट, उनका एनरोलमेंट बढ़ गया, यानी स्कूल में बच्चों की प्रेजेंस, खास तौर से महिलाओं की प्रेजेंस बढ़ गई जो ज्योग्राफिकल बैरियर की वजह से वहां नहीं जा पा रहे थे। तो ऑथर ये बात कहते हैं, राइटर ये बात कहते हैं कि जिस प्रकार वेस्ट बंगाल, उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश में अलग-अलग सरकारों ने बाइसिकल डिस्ट्रीब्यूशन स्कीम्स बनाई और उसके डेटाज जो निकल करके आए, उससे हमें यह समझ में आया कि उसके मल्टीपल बेनिफिट्स हुए हैं। पहला, एनरोलमेंट, एजुकेशन में एनरोलमेंट बढ़ा है, एजुकेशन में एनरोलमेंट बढ़ा है और उसकी वजह से एक सोशल अपलिफ्टमेंट वहां के लोगों का हुआ है, because now people are preferring to go to school, colleges, jobs etcetera etcetera, और उसकी वजह से ट्रांसपोर्ट एक्सपेंडिचर जो होता था वो भी रिड्यूस हो रहा है। तो हमारे ऑथर ये कहते हैं कि जिस प्रकार इन तीन स्टेट्स में, इन जिस प्रकार इन तीन स्टेट्स ने, राइट, बाइसिकल डिस्ट्रीब्यूशन स्कीम्स बनाई थी, उसी प्रकार हमारे इलेक्शन सीजन में अब जब इलेक्शन हो रहा है तो अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टीज को अपने इलेक्शन मैनिफेस्टो में ओके इस प्रकार की बाइसिकल डिस्ट्रीब्यूशन स्कीम्स को इंक्लूड करना चाहिए, क्योंकि इससे ना केवल एनवायरनमेंट का भला होता है, हेल्थ का भला होता है, बल्कि सोशियो इकोनॉमिक अपलिफ्टमेंट भी होता है। Okay, because now right, the girls, especially the girls of remote area, rural area, the girls of poor family, poor communities, the boys of poor family, poor communities can surpass and surmount the geographical barriers. They can go to school. The enrollment will increase, the education level will increase. The people who were choosing transport, public transport, and they were not able to afford public transport because of heavy expenditure, now can save some money by using bicycle. Okay, तो health भी बढ़ेगी, economy भी बढ़ेगी, social upliftment भी बढ़ेगा। तो कुल मिलाकर इतनी सी बात है कि जितनी भी पॉलिटिकल पार्टीज है वो अपने इलेक्शन मैनिफेस्टो में आने वाले चुनाव में यह घोषणा करें कि हम फ्री साइकिल डिस्ट्रीब्यूट करेंगे सारे यूथ्स को throughout the country. Is that clear? ये बातें जो है वो बोली गई हैं। वेरी नाइस सुमित कुमार जी। चलिए, तो ये छोटा सा आर्टिकल है, इसे जरूर पढ़ लीजिएगा। मतलब एक अलग ही कॉन्सेप्ट पे ये लेकर के गए आर्टिकल को, एक अलग ही कॉन्सेप्ट था। हालाँकि उन्होंने बोला कि चैलेंजेस क्या-क्या आएँगे इसमें। ये चैलेंजेस जो इन्होंने बताया कि चैलेंजेस क्या-क्या आ सकते हैं, सबसे पहले जो बताया गया है कि हम इसमें चैलेंजेस क्या-क्या आएँगे। अगर ये स्कीम, अगर ये स्कीम नेशनल लेवल पर लागू करते हैं कि हम हर यूथ को टेंथ ट्वेल्थ, चाहे लड़का हो चाहे लड़की, उसको फ्री बाइसाइकिल डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, ओके, इसके सामने चैलेंजेस क्या है। बेनिफिट्स के बात तो हमने की। सबसे बड़ा चैलेंज ये है कि हमारे यहाँ का जो अर्बन प्लानिंग है, ओके, हमारे यहाँ की जो अर्बन प्लानिंग है वो कुछ इस प्रकार होती है कि बाइसिकल्स को ट्रैफिक में बहुत दिक्कत होगी चलने में। वो कार ओरिएंटेड, बाइक ओरिएंटेड ही हमारे यहाँ रोड प्लानिंग या अर्बन प्लानिंग होती है। और एक रिपोर्ट के मुताबिक अगर आप बाइसिकल यूजर हैं अर्बन एरियाज में तो 40% ज्यादा चांसेस हैं आपके एक्सीडेंट होने के या फिर किसी प्रकार की फैटेलिटी को प्राप्त करने के, राइट। तो एक्सीडेंट के चांसेस ज्यादा हैं, प्लस आपको ट्रैफिक नॉनसेंस, ट्रैफिक न्यूसेंसेस का भी बहुत ज्यादा शिकार होना पड़ेगा। तो सिर्फ साइकिल डिस्ट्रीब्यूट करने से काम नहीं चलेगा, हमारा जो रोड इंफ्रास्ट्रक्चर है, अर्बन प्लानिंग है, वो भी प्रो साइकिलिस्ट बने, इस बारे में इस रिपोर्ट में बोला गया है। तो इसके आ, कुछ चैलेंजेस हैं जिसके बारे में बात की गई है। ठीक है दोस्तों, तो आई होप इट्स क्लियर। इसको जरूर पढ़ लीजिएगा, अलग ही बात कर रहा है ये, अलग ही लेवल की बात कर रहा है। मुझे बड़ा प्यारा आर्टिकल लगा इसलिए मैंने आपको पढ़ा दिया। ठीक, अब दोस्तों हम कुछ एक बहुत ही इंपॉर्टेंट आर्टिकल आ, आया है आज, बहुत दो इंपॉर्टेंट आर्टिकल इनफैक्ट आए हैं। चलिए जल्दी जल्दी हम लोग डिस्कस करते हैं। ये सबसे पहले हम ये डिस्कस करते हैं जो एनवायरनमेंट पर आर्टिकल आया है। इससे पहले कोई क्वेश्चन है तो आप लोग डिस्कस कर लीजिए मुझसे। कोई क्वेश्चन अगर आप पूछना चाहते हो डिस्कस कर लीजिए।
दोस्तों ये आर्टिकल सबसे पहले पढ़ना है, बहुत सारी इंफॉर्मेशन छुपी हुई है इस आर्टिकल में। Is that clear? तो आप अगर आपके कोई प्रश्न नहीं है दोस्तों तो मैं आप इस आर्टिकल की तरफ अपना ध्यान केंद्रित कर रहा हूं। The most important article of the day, too much information are actually in this article. दोस्तों ये कह रहा है, आर्टिकल का जो हेडलाइन है वो कहता है the need to curb black carbon. The need to curb black carbon. हम समझते हैं ब्लैक कार्बन क्या है, कैसे इसे कर्ब करना है और ये योजना क्या बात कर रही है। दोस्तों सबसे पहले कुछ फैक्ट्स के बारे में बात करते हैं जो एग्जाम ओरिएंटेड बहुत ही इंपॉर्टेंट है। दोस्तों जैसा कि मैं बार-बार ये बात बोलता हूं कि इंडिया ने 2070 तक ये डिसाइड किया है, 2070 में ये कमिटमेंट किया है कि हम एक कार्बन न्यूट्रल कंट्री बन जाएंगे, हम एक कार्बन न्यूट्रल कंट्री बन जाएंगे। ये इंडिया ने कमिट कर दिया, डेडिकेट कर दिया। ये कमिटमेंट इंडिया ने कब दिया, ध्यान रखिएगा, कॉप 26 में। कॉप 26 में दोस्तों इंडिया ने, सॉरी कॉप 21 में, कॉप 21 में इंडिया ने ये, इंडिया ने कमिटमेंट किया था जो कि ग्लासगो में हुई थी। Is that clear? Glasgow में कॉप 21 में, ओके, कॉप 21 में इंडिया ने ये घोषणा की थी, इंडिया ने डिक्लेरेशन दिया था कि इंडिया जो है वो 2070 तक एक कार्बन न्यूट्रल कंट्री बन जाएगा। कोई मुझे बता सकता है इस बार का कॉप जो है वो कहां हुआ था और अगला वाला कॉप भी कहां होने वाला है? और जिन बच्चों को समझ में नहीं आ रहा कि कॉप क्या होता है, तो दोस्तों बता दूं कॉप का मतलब होता है कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज। ये कब आया, कहां से आया? 18 मार्च के द हिंदू में मैंने बहुत डिटेल में आईपीसीसी यानी इन, अ, आईपीसीसी की एक रिपोर्ट डिस्कस की थी, वहां पर आप इसे देख सकते हैं। मैं बार-बार आपसे आग्रह कर रहा हूं, अगर आप हिंदू आज रैंडमली देखने के लिए आए हैं तो एटलीस्ट कोशिश कीजिए कि 2x की स्पीड पर ही सही, लेकिन आप पिछले 3-4 दिन के द हिंदू देख करके आइए ताकि आप इस क्लास में कंफर्टेबल फील हो सकें। वेरी गुड, कॉप 28 आलोक राज, बहुत सही। उसके बाद हंसराज जोड़ी जी, ओके, आलोक राज कॉप 28 यूएई। अगला प्रश्न मेरा आप सबसे यह है कि अगला कॉप कहां होने वाला है, इसके बारे में जानकारी मैंने आपको दी थी। तो दोस्तों कॉप 21 जो कि ग्लासगो में हुआ था, हमने ये डिक्लेयर किया कि हम कार्बन न्यूट्रल कंट्री 2070 बनेंगे। Glasgow is in Scotland, okay, Glasgow is in Scotland. हमने ओपन किया, ये भी डेटा आपको याद होना चाहिए। इसके बाद दोस्तों ध्यान रखिएगा, कुछ और डेटा हमको जो याद रखना है, इसी में हमने ये भी कमिट किया कि हम क्लीन एनर्जी का सहारा लेंगे। हमने इसी ग्लासगो रिपोर्ट में यह बात बोली कि हम अब धीरे-धीरे क्लीन एनर्जी यानी अपनी एनर्जी नीड्स को पूरा करने के लिए क्लीन एनर्जी या फिर हम कह सकते हैं non renewable energies just like solar energy. कोई मुझे बता सकता है नॉन रिन्यूएबल एनर्जीज कौन-कौन सी हो गई? सोलर एनर्जी, right, wind energy, okay, इसके अलावा हाइड्रो पावर एनर्जी, इन सब चीजों का जो कि क्लीन एनर्जी है, अगर हम इन सोर्सेस का यूज करके एनर्जी जनरेट करेंगे तो इससे कार्बन एमिशन बहुत ही कम होता है, क्योंकि अभी हमारी मैक्सिमम नीड्स जो हैं वो थर्मल पावर प्लांट्स पूरा करते हैं। थर्मल पावर प्लांट्स यानी कोल बेस्ड पावर प्लांट्स पूरा करते हैं, जो कि बहुत भारी संख्या में कार्बन एमिशन करते हैं। दोस्तों ग्लासगो में जब हमने ये डिसाइड किया कि हम 2070 तक एक कार्बन न्यूट्रल कंट्री बनेंगे, हमने उस वक्त और भी बड़े-बड़े टारगेट्स रखे। उसमें टारगेट्स हमने ये रखे कि हम 2023 तक, 2023 तक जो बीत गया, 180 गीगावाट, 180 गीगावाट, जरा ध्यान से, बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्ट है, 2023 तक 180 गीगावाट, GW गीगावाट, इतनी पावर सिर्फ नॉन रिन्यूएबल एनर्जी का यूज करके जनरेट करेंगे। इतनी पावर दोस्तों हम सिर्फ नॉन रिन्यूएबल एनर्जी का यूज करके जनरेट करेंगे। अब ये तो अचीव हो गया 2023 तक, हम बिल्कुल सही ट्रैक पर थे, हमने अचीव भी कर लिया, लेकिन हमने नेक्स्ट टारगेट और बड़ा सेट किया है और ये एग्जाम में आएगा, ध्यान रखिएगा, ये एग्जाम में आएगा। 2030 तक हमने पांच सौ, फाइव हंड्रेड गीगावाट का टारगेट रखा है अपने क्लाइमेट चेंज कमिटमेंट्स को पूरा करने के लिए। 2070 तक एक कार्बन न्यूट्रल कंट्री बनने के लिए हमने 2030 तक, 2030 तक 500 गीगावाट जो है power generation non renewable energy या क्लीन एनर्जी से जनरेट करने के बारे में सोचा है। ओके, क्लीन एनर्जी से जनरेट करने के बारे में सोचा है। ये हमने 2030 तक टारगेट लिया है और ये क्वेश्चन एग्जाम में सीधा पूछ सकते हैं कि कितना टारगेट हमने 2030 तक रखा है। ओके, तो ये हमारे कमिटमेंट्स हैं जिनको पूरा करना है। 180 गीगावाट हम कंप्लीट कर चुके हैं 2023 तक, यानी हम फेज 1 का टारगेट पूरा कर चुके हैं। अब टारगेट है अगले 5 साल में नेक्स्ट टारगेट को कंप्लीट करने का। खैर, ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हमने डिस्कस किए। आइए इस आर्टिकल पर आते हैं। आर्टिकल क्या कहता है दोस्तों? आर्टिकल बड़ी इंपॉर्टेंट चीज कहता है। आर्टिकल बड़ी इंपॉर्टेंट चीज कहता है। हाँ, रिन्यूएबल एनर्जी है ना, ये सारे के सारे रिन्यूएबल एनर्जीज हैं, right? Hydro power, wind power, geothermal power, okay, biomass energy, okay, ये सारी चीजें जो हैं वो मिस्टर आजम वेरी नाइस। आइए देखते हैं, आइए ज्वाइन कीजिए मिस्टर आजम जी। अब देखिए, अब ये आर्टिकल क्या कहता है। आर्टिकल बात करता है ब्लैक कार्बन की, ठीक। आर्टिकल बात करता है ब्लैक कार्बन की। ये ब्लैक कार्बन क्या होता है, ध्यान रखिएगा, ये ब्लैक कार्बन क्या होता है दोस्तों, ध्यान रखिएगा। इकोलॉजी, एनवायरनमेंट कुछ ऐसे सब्जेक्ट्स होते हैं जिनको डिटेल में समझाना पड़ता है, वरना रटना मुश्किल हो जाएगा आपका। कॉप क्या होता है, टारगेट क्या है, ओके, तो जरा ध्यान से सुनिए इस चीज को, क्योंकि आपने कभी पढ़ा नहीं होता और कभी-कभी अखबार आ-, खबर आती है एनवायरनमेंट से रिलेटेड, तो एनवायरनमेंट इकोलॉजी से रिलेटेड कोई खबर आ गई वो बहुत इंपॉर्टेंट हो गई हमारे लिए, ध्यान रखिएगा। अब ब्लैक कार्बन क्या होता है दोस्तों? ब्लैक कार्बन जो है ये इनकम्प्लीट कंबशन से बनता है। इनकम्प्लीट कंबशन, ठीक, इनकम्प्लीट कंबशन की वजह से निकलता है ब्लैक कार्बन, जो कि हमारे एनवायरनमेंट को बहुत ज्यादा हार्म करता है। अब एक रिपोर्ट के मुताबिक, जो सरकारी रिपोर्ट है उसके मुताबिक, ध्यान से सुनिएगा, ये ब्लैक कार्बन जो कि इनकम्प्लीट कंबशन से पैदा होता है और हमारे क्लाइमेट चेंज प्लान्स को डिरेल करने के लिए काफी ज्यादा खतरनाक है, 47% ब्लैक कार्बन जो है निकलता है हमारे डोमेस्टिक रीजंस की वजह से। डोमेस्टिक इंडस्ट्रियल रीजन नहीं और ना ही व्हीकल का रीजन, डोमेस्टिक रीजंस की वजह से। यानी हमारे जो गाँव में, हमारे गाँव में चूल्हे पर, जरा ध्यान से सुनिएगा, चूल्हे पर, राइट, काउ डंग को जला करके ट्रेडिशनल फ्यूल्स का सहारा लेकर जो खाना बनता है, 47% ब्लैक कार्बन का एमिशन जो है वो सिर्फ और सिर्फ इस ट्रेडिशनल फ्यूल के यूज करने की वजह से होता है। यानी बायोमास की बर्निंग, जिसे आप कहते हैं कि, अ, अ, काउ डंग की वजह से जो, काउ डंग से जो एनर्जी निकलती है, जिसे आप, अ, मैं को बहुत अच्छे से याद है, जब बचपन में, आ, बचपन में जब मैं गाँव जाता था तो मेरी दादी भी चूल्हे का यूज करके खाना बनाती थी, राइट। देखिए, we were from well off family, we don't have, uh, मतलब ये प्रॉब्लम नहीं था कि we can afford to, uh, cook our fuels on cooking gas. Cooking gas का सहारा लेकर के हम खाना नहीं बना सकते, बट लोगों के बिहेवियर में है कि ट्रेडिशनल फ्यूल्स का सहारा लेकर के ही हमको खाना बनाना है, उससे खाना काफी स्वादिष्ट बनता है। कुछ हद तक ये बात सच भी है कि खाना काफी स्वादिष्ट बनता है चूल्हे पर, कंडे का सहारा लेकर, काउ डंग केक्स का सहारा लेकर के, राइट, ट्रेडिशनल बायोफ्यूल्स का सहारा लेकर के खाना बहुत सस-, अ, स्वादिष्ट बनता है। बट ये एनवायरमेंट के लिए बहुत ज्यादा घातक है, और ना केवल एनवायरमेंट के लिए बहुत ज्यादा घातक है बल्कि हमारी हेल्थ के लिए भी बहुत ज्यादा घातक है। एक रिपोर्ट के मुताबिक जो इसी The Hindu में छपी है, 6 लाख डेथ्स जो हैं, 6 लाख डेथ्स जो है वो सिर्फ और सिर्फ इस वजह से होती थी इंडिया में। बहुत सारी डिजीजेस इंडिया में सिर्फ इसी वजह से फैलती हैं क्योंकि आज भी ट्रेडिशनल फ्यूल्स चूल्हे पर खाना बनाने का काम गाँव में किया जाता है, गाँव में किया जाता है। अब इस चीज को इरेडिकेट करने के लिए 2016 में, इस चीज को इरेडिकेट करने के लिए 2016 में फ्रेंड्स, 2016 में, I guess in 2016, yes, in 2016 Pradhan Mantri Ujjwala Yojana was launched. आप जरा ध्यान से सुनिएगा, प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना was launched. Pradhan Mantri Ujjwala Yojana in 2016 was launched. What was this Pradhan Mantri Ujjwala Yojana? Pradhan Mantri Ujjwala Yojana इस पूरे के पूरे इश्यू को केटर किया। इसमें करीब करीब 10 करोड़ एलपीजी कनेक्शंस या एलपीजी सिलेंडर्स बांटे गए। कितने? 10 करोड़ लोगों को एलपीजी सिलेंडर्स बांटे गए प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के तहत। प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के तहत बांटे गए क्योंकि इनको उन ट्रेडिशनल फ्यूल्स या चूल्हे पर जो खाना बनता है जिसकी वजह से हेल्थ और एनवायरनमेंट दोनों पर एक बहुत ही नेगेटिव इंपैक्ट पड़ता है, उससे निकालकर कुकिंग गैस तक लेके आना था। ठीक है, 10 करोड़ लोगों को बांटा, बहुत अच्छा स्टेप था हमारे क्लाइमेट चेंज के जो कमिटमेंट्स हैं उनको फुलफिल करने के लिए भी, प्लस हेल्थ कॉन्शियस होने के लिए भी एक बहुत अच्छा स्टेप था। बट ये रिपोर्ट उसके आगे कुछ कहती है। ये द हिंदू का editorial कहता है कि जितने लोगों को, जितने लोगों को, सॉरी, जितने लोगों को एलपीजी सिलेंडर्स बटा है 2016 से लेके आज तक, उसमें से 25% लोग ऐसे हैं, 25% लोग ऐसे हैं इस रिपोर्ट के मुताबिक जिन्होंने इस गैस को कभी भी रिफिल नहीं कराया, राइट, इन्होंने कभी भी रिफिल नहीं कराया या साल में सिर्फ एक बार रिफिल कराया। ये रिपोर्ट ये बात कहती है कि एक एवरेज फैमिली को साल में कम से कम 4 बार, एक एवरेज फैमिली, 4 लोगों की एवरेज फैमिली कम से कम 4 बार जो है वो एलपीजी सिलेंडर को रिफिल कराना पड़ता है, रिफिल कराना पड़ता है। और इस रिपोर्ट के मुताबिक 25% यानी 10 करोड़ लोगों में से 2.5 करोड़ लोग ऐसे हैं, 2.5 से 3 करोड़ लोग जो या तो रिफिल कभी कराए ही नहीं एक बार सिलेंडर लेने के बाद, या फिर सिर्फ एक ही बार रिफिल कराया पिछले 5-6 सालों में। ओके, तो मतलब क्या निकला सिलेंडर बांटने का? ओके, तो मतलब क्या निकला इस योजना का? यह रिपोर्ट आगे ये चीज कहती है कि ऐसा ये लोग क्यों कर रहे हैं। ऐसा इसलिए कर रहे हैं क्योंकि कुकिंग जो हमारा एलपीजी सिलेंडर के रिफिल रेट्स हैं ये बहुत ज्यादा हाई हैं। Is that clear? इसका एलपीजी कनेक्शन से एलपीजी गैस का इतने हाई कीमतों की वजह से, यानी इन्फ्लेशन की वजह से, आप मोटा माटी समझिए, इन्फ्लेशन की वजह से these people, these womens, these beneficiaries of Pradhan Mantri Ujjwala Yojana are incapable to get it refilled, are incapable to get it refilled because of high expenditure, because of high inflation, right? हालांकि सरकार ने कुछ सब्सिडीज देनी शुरू की, 200 रुपए, 300 रुपए की सब्सिडी कुकिंग, कुकिंग गैस पर या एलपीजी के रिफिल कराने पर शुरू की, बट वो सब्सिडीज भी इनफ प्रूफ नहीं हुई इन्फ्लेशनरी प्रेशर्स को या इन्फ्लेशन को अरेस्ट करने के लिए, यानी महंगाई को खत्म करने के लिए। इतनी तेजी से हमारे जो एलपीजी गैस है इसके रेट्स पिछले कुछ दिनों में बढ़े हैं। तो कुल मिलाकर के ये आर्टिकल ये कहता है कि we are back to square one. 2016 में अगर आपने ये स्कीम बनाई थी तो इस स्कीम के बेटर इंप्लीमेंटेशन के लिए आपको कुकिंग गैस में सब्सिडी और देनी चाहिए थी। एलपीजी सिलेंडर्स बार-बार रिफिल कराते रहे, इसके लिए लगातार सब्सिडीज ज्यादा और ज्यादा दिए जानी चाहिए थी और कोशिश की जानी चाहिए थी कि इन्फ्लेशन इन सब चीजों को अफेक्ट ना करे, यानी इन्फ्लेशन की वजह से आपकी इतनी बड़ी स्कीम और इतना बड़ा क्लाइमेट चेंज कमिटमेंट जो है वो डीरेल ना हो जाए, बट की, लेकिन ये डीरेल होता हुआ दिखाई दे रहा है।
तो सरकारें कुछ करें, या तो सब्सिडी बढ़ाएं या इन्फ्लेशन को कम करें, तभी जाकर के हम अपने क्लाइमेट चेंज कमिटमेंट्स को फुलफिल कर पाएंगे। I hope it's clear my dear friends. Very important article, very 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 important article, please इस आर्टिकल को रेफर करें। अच्छा, एक स्टेप भी बताया गया है कि हम ये क्या कर सकते हैं, ठीक, आगे भविष्य में हम क्या कर सकते हैं। तो एक बड़ा अच्छा स्टेप बताया इन्होंने, ध्यान से सुनिएगा। इन्होंने बोला कि भाई गांव में, विलेज में, विलेज में, विलेज में बायोमास का यूज करके, बायोमास का यूज करके we can have small plants which can produce methane, ठीक, we can have small plants we can which can produce methane. और हमारी जो पंचायतें हैं, यानी जो गांव को रूल करती हैं, राइट, पंचायत हैं, पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस हैं, सरपंच हैं, पंचायत है, पंचायत बॉडीज है, राइट, इन सबको नेसेसरी ट्रेनिंग देनी चाहिए, इन सबको राइट, इकोनॉमिकली इंपावर्ड करना चाहिए, राइट, पॉलिटिकली इंपावर्ड करना चाहिए, हर प्रकार का इंपावरमेंट इन पंचायतों का किया जाना चाहिए ताकि वो लोकल लेवल पर मीथेन का प्रोडक्शन कर सकें और हम इस इन्फ्लेशन को अरेस्ट कर सकें। गांव में हम बायोमास का यूज करके पंचायतों के सुपरविजन में, पंचायतों के, अ, सुपरिंटेंडेंस में हम मीथेन का प्रोडक्शन करें। This is the way out to this problem. Is that clear my dear friends? No, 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 biogas does not emits carbon. Biogas emits carbon but in a very limited amount, right? In a very limited amount, in a very, in a very small amount. That's, that's manageable. ठीक है ना? That's manageable. Alok. Mister Azam, thank you very much. Be regular, ठीक है? ये क्लास और क्लास की क्वालिटी ऐसी ही रहेगी हमेशा। I promise to all of you. चलिए दोस्तों, कोई क्वेश्चन ना हो तो मैं आज, आज की आखिरी खबर पर मूव करूं और क्लास को रैप करूं। Friends, let's move to the next news and the final news of the day. कुछ बातें हैं, कॉन्स्टिट्यूशन लॉ आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। ओके, ये अनएम्प्लॉयमेंट पर एक आर्टिकल आया है, मैंने अनएम्प्लॉयमेंट पे ग्रेट डिटेल में डिस्कशन किया है। अनएम्प्लॉयमेंट पर जरा ये आर्टिकल आप लोग देख लीजिएगा। ओके, प्लीज इस आर्टिकल को देख लीजिएगा।
दोस्तों एक और आर्टिकल बड़ा अच्छा आया है, थोड़ा कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ से रिलेटेड है, वो है it is time for comprehensive reforms in municipal elections. आपके स्क्रीन्स पर it is time for a comprehensive reforms in municipal elections. मेरा ध्यान और मेरा फोकस उन आर्टिकल्स पे ज्यादा रहता है जो आप अपने से नहीं पढ़ पाएंगे। कुछ आर्टिकल्स ऐसे भी हैं जो अपने से पढ़ सकते हैं, तो डिस्कशन उन पर ज्यादा केंद्रित करेंगे हम जो आप जिन आर्टिकल्स को नहीं पढ़ पाएंगे। सबसे पहले जैसे यही आर्टिकल है, it is time for a comprehensive reforms in municipal elections. सबसे पहले दोस्तों म्यूनिसिपल, म्यूनिसिपल बॉडीज क्या होती हैं, आइए समझने की कोशिश करते हैं। दोस्तों आप जिस भी शहर में रह रहे हैं वहां पर म्यूनिसिपल नगर पालिका या नगर निगम तो होगा। Is that clear? Municipal corporations क्या जान, आप जानते हैं ये म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशंस जिनका इलेक्शन होता है, जो कि इलेक्टेड बॉडी है, जिसमें आप भी वोट अभी तो नहीं कर रहे होंगे, शायद करेंगे, आपके पेरेंट्स करते होंगे, बड़े भाई लोग वोट करते होंगे। नगर पालिका, नगर निगम जो लगभग लगभग हर शहर को, हर शहर के एडमिनिस्ट्रेशन को चलाने के लिए एक थर्ड टीयर की गवर्नमेंट है। सबसे ऊपर सेंट्रल गवर्नमेंट, फिर स्टेट गवर्नमेंट, और अब जो है वो शहरों में म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन और म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशंस और गांव में ग्राम पंचायत आ चुकी हैं। क्या दोस्तों आपको पता है कि हमारे ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन में, यानी 1950 में जब हमारा ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन लॉन्च हुआ, एस्टेब्लिश हुआ, इनैक्ट हुआ, उस वक्त म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशंस और पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन नहीं थे। दोस्तों सेवेंटी थर्ड, ध्यान रखिएगा, very important, seventy third constitutional amendment act 1993 के तहत पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस को डेवलप किया गया, जो गांव में, यानी हमारी 70% पॉपुलेशन तो वैसे भी गांव में रहती है, गांव को लोकल गवर्नेंस या फिर लोकल एडमिनिस्ट्रेशन प्रोवाइड करेंगी और सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट के बाद थर्ड टीयर ऑफ गवर्नमेंट बनेगी। ये आई सेवेंटी थर्ड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट से। और सेवेंटी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट से दोस्तों, सेवेंटी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट से हमारे यहां म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन, म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन का कॉन्सेप्ट भी आया। ओके, म्युनिसिपल कॉर्पोरेशंस का कॉन्सेप्ट भी आया, जो शहरों में एक बेहतर प्रशासन, एक बेहतर गवर्नेंस प्रोवाइड करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई, और ये शहरों की थर्ड टीयर ऑफ गवर्नमेंट थी after central government and state government. तो these two amendments are important, seventy third constitutional amendment, seventy fourth constitutional amendment, these are very important. दोस्तों इसकी वजह से हमारे संविधान में एक नया, अच्छा एक और फैक्ट याद रखिएगा, पंचायती राज इंस्टीट्यूशन, राइट, ये हमारे संविधान के पार्ट 9 में है। किसमें है? पार्ट 9 में। और म्युनिसिपल कॉर्पोरेशंस जो हैं ये हमारे संविधान के पार्ट नाइन ए में है। किसमें है? पार्ट नाइन ए में। ये भी कुछ इंपॉर्टेंट चीजें आपको याद होनी चाहिए। Is that clear my dear friends? ठीक है, तो ये कुछ फैक्ट्स हैं, seventy third, seventy fourth amendment, part, part 9, part nine A, okay, ये कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं, कुछ फैक्ट्स और देखेंगे। दोस्तों ध्यान रखिएगा, आपको बहुत अच्छे, अब जरा न्यूज पे जरा गौर करिए, न्यूज पे कुछ खास न्यूज नहीं है इसमें, बस कुछ चीजें आपको बतानी है और आप लोग छुट्टी लीजिए और जाइए। ओके, इस न्यूज के मुताबिक दोस्तों, अच्छा न्यूज से पहले एक और बात कर लें दोस्तों, हमारे यहाँ एक इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया है जिसके बारे में आप जानते हैं, जो आर्टिकल 324 से लेकर 329 तक है, ओके, और ये पार्ट 15 में है। किसमें है? पार्ट 15 में, ओके। इसको रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई है कि ये हमारे पार्लियामेंट का लॉ कंडक्ट कराएगा, पार्लियामेंट का लॉ बोल रहा हूं, पार्लियामेंट का जो इलेक्शन है, पार्लियामेंट्री इलेक्शन को कंडक्ट कराएगा, यानी लोकसभा राज्यसभा का इलेक्शन, लोकसभा का इलेक्शन अगले मंथ होने वाला है, वो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ही कंडक्ट कराएगा। इसके साथ साथ स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली यानी राज्य सरकारों का या राज्य विधानसभाओं का चुनाव भी, राइट, ये इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया भी कराएगा। इसके अलावा प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट का इलेक्शन भी इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ही कराता है। तो पार्लियामेंट्री इलेक्शन, स्टेट लेजिस्लेचर्स का इलेक्शन, प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट का इलेक्शन जो है वो कौन कराता है? Election commission of India. लेकिन क्या आपको पता है हमारे म्युनिसिपल कॉर्पोरेशंस का या फिर पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस का इलेक्शन कौन कराता है? दोस्तों ये कराता है स्टेट इलेक्शन कमीशन। ध्यान रखिएगा, स्टेट इलेक्शन कमीशन, राइट। एक चीज विशेष रूप से ध्यान रखिएगा, हमारे म्युनिसिपल कॉर्पोरेशंस का इलेक्शन, हमारे म्युनिसिपल कॉर्पोरेशंस का इलेक्शन और पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस का जो इलेक्शन है ये इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया नहीं कराता, इनका इलेक्शन स्टेट इलेक्शन कमीशन ही कराता है। तो अब आपके दिमाग में एक चीज आ गई होगी, सर इसका मतलब हमारा कॉन्स्टिट्यूशन जब बना था यानी यानी 1950 में, उस वक्त तो म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन जैसी कोई चीज थी ही नहीं, ना ही पंचायती राज इंस्टीट्यूशन जैसी कोई चीज थी, बिल्कुल नहीं थी। तो उस वक्त स्टेट इलेक्शन कमीशन भी नहीं रहा होगा। और स्टेट तो दो दोस्तों बात यह है कि जब सेवेंटी थर्ड और सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट के बाद म्युनिसिपल कॉर्पोरेशंस और पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस हमारे संविधान में आए, इंक्लूड हुए और इन्हें कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस मिला, उसके बाद ही स्टेट इलेक्शन कमीशन जो है वो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में इंट्रोड्यूस हुआ। दोस्तों अब याद रखिएगा 243 के article, please very important, very important बात बताने जा रहा हूं, आर्टिकल 243 के और आर्टिकल 243 ZA में हमारे यहां स्टेट इलेक्शन कमीशन मेंशन्ड है, ध्यान रखिएगा। अच्छा अब आप बोलोगे सर ये दो आर्टिकल क्यों है? इसलिए है क्योंकि आर्टिकल 243 के के तहत स्टेट इलेक्शन कमीशन को रिस्पॉन्सिबिलिटी मिली है कि वो पंचायती राज का, पीआरआईज का यानी रूरल बॉडीज का इलेक्शन कराएगा, और 243 ZA के तहत उसे यह कॉन्स्टिट्यूशनल मैंडेट मिला है कि वो अर्बन लोकल बॉडीज का यानी म्युनिसिपल कॉर्पोरेशंस, नगर पालिका, नगर निगम, इनका इलेक्शन कराएगा। तो ये दोनों आर्टिकल्स आपको याद रखने हैं, 243 के और 243 ZA, very important. Okay तो दोस्तों ये कुछ बातें आपको बतानी थी। अच्छा अब आप लोग मेरी बात ध्यान से सुनिए कि ये आर्टिकल क्या कहता है, ठीक, थोड़ा टफ है बट आप लोग समझिएगा, मैं मेरे समझाने के बाद आपको समझ में आ जाएगा। ये आर्टिकल क्या कहता है? ये आर्टिकल ये कहता है कि हाँ हमारे यहां लोकसभा का चुनाव तो बहुत टाइम पे हो जाता है भाई, पांच साल के बाद हो ही जाता है, टाइम हो ही रहा है।
कभी डिले नहीं होता लोकसभा के चुनाव में। विधानसभा का चुनाव भी हर पांच साल पे हो जाता है, उसमें भी कोई डिले नहीं होता किसी प्रकार का। लेकिन, लेकिन जब से म्युनिसिपल कॉर्पोरेशंस और पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस आई हैं, हालांकि ये आर्टिकल म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन पे रिलेटेड है, उसमें यह देखा गया है कि अननेसेसरी डिले होता है इनके इलेक्शंस को कंडक्ट कराने में। यानी जरूरी नहीं है कि हर पांच साल पे इलेक्शन हो ही जाए। देखिए दोस्तों, हमारा संविधान आर्टिकल 243 यू में, राइट, हमारा संविधान आर्टिकल 243 यू में कहता तो है कि हर पांच साल पर म्युनिसिपल कॉर्पोरेशंस का इलेक्शन होना चाहिए, लेकिन ये रिस्पॉन्सिबिलिटी स्टेट गवर्नमेंट्स को दी गई है कि स्टेट गवर्नमेंट्स जो है वो म्युनिसिपल कॉर्पोरेशंस का इलेक्शन स्टेट इलेक्शन कमीशन के साथ, स्टेट इलेक्शन कमीशन के साथ कोऑर्डिनेशन इंश्योर करके हर पांच साल पर कराएंगे। लेकिन ये इलेक्शन पांच साल में होता नहीं है। ढेरों एग्जाम्पल्स दिए गए हैं जहां पर पांच साल से ज्यादा यानी छह सात अननेसेसरी डिले हो जाता है, डेढ़ साल का, दो साल का, इन म्युनिसिपल कॉर्पोरेशंस के इलेक्शंस कराने में। ओके, इन म्युनिसिपल कॉर्पोरेशंस के इलेक्शंस कराने में। मैं बता रहा हूं, जिस स्टेट में मैं बैठा हूं, मध्य प्रदेश इस स्टेट को कहते हैं, हमारे यहां का इलेक्शन भी दो साल पोस्टपोन्ड हुआ था, यानी अपने पांच साल के टेन्योर कंप्लीट करने के बाद भी दो ढाई साल तक पोस्टपोन्ड हुआ और उसके बाद जाकर के हमारे यहां इलेक्शन हुआ। सिर्फ मध्य प्रदेश नहीं, बहुत सारे स्टेट्स में अननेसेसरी डिले होता है म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन के इलेक्शन में। ओके, ध्यान रखिएगा, अ, ऐसा डिले नहीं होना चाहिए, बिकॉज वंस अगेन जो हमारा फर्स्ट पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट है सरकार के साथ, जो लोगों का फर्स्ट पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट है वो नगर पालिका, नगर निगम और गांव की बात करें तो पंचायती राज इंस्टीट्यूशन में ही होता है, राइट। स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट से आम आदमी का पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट इतनी आसानी से नहीं होता, तो फर्स्ट पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट जो है वो हमारे यही दोनों ऑर्गन्स हैं। और ऐसे में अगर इनके इलेक्शंस में अननेसेसरी डिले हो रहा है तो डेफिनेटली हम अपने कॉन्स्टिट्यूशनल मोरालिटी का, कॉन्स्टिट्यूशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी का से कहीं ना कहीं पीछे हट रहे हैं। Is that clear my dear friends? तो ये आर्टिकल भी आप लोग रीड करिएगा। आज के लिए इतना ही। प्यार देते रहिए, ढेर सारा प्यार देते रहिए, और प्यार नहीं सलाह भी देते रहिए कि कैसे हम इस प्रोडक्ट को बेस्ट बनाएं आपके इंटरेस्ट को ध्यान में रखते हुए। जरूर कमेंट सेक्शन में और मुझे पर्सनल मैसेजेस में या हमारी law prep की टीम को अपनी पर्सनल, अ, फीडबैक भी बताएं और पर्सनल एडवाइस भी दें how we can rock together with this product. Thank you my dear friends, कल मिलते हैं। अब ये क्लास रेगुलर होगी, सिर्फ दो दिन की छुट्टी थी होली की। Tata, bye bye, take care.